नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका आपके अपने चैनल Pariksha Plus में। मैं हूं आलोक शुक्ला और आपके लिए लेके आया हूं 25 दिनों का रिवीजन कोर्स जो आपका खंड शिक्षा अधिकारी के लिए है। जैसा कि अभी इस सीरीज़ में आपको रमन सर और आशीष सर द्वारा क्लासेस मिलती रही हैं, फास्ट ट्रैक जीएस हुआ या रीजनिंग की क्लास हुई, मैं आपको मैथ्स का क्लास लेके आया हूँ। ये पूरा प्रोग्राम हमारा जो टारगेट 90 के नाम से है, इसमें आपका पूरी टीम कोशिश करेगी कि 90 क्वेश्चन आपका 120 में से सही हो। और ऐसे में जहाँ पे आपका मैथ्स और रीजनिंग के भी पोर्शन आते हैं और बहुत सारे बच्चे इसमें लगातार वो डर भी रहे हैं और हमसे बोल भी रहे हैं कि सर रीजनिंग के और मैथ्स के क्वेश्चन करा दीजिए ताकि एग्ज़ाम में हमें कोई दिक्कत ना हो। तो उन सब सारी बातों को ध्यान में रखते हुए आपके लिए बहुत ही कॉम्प्रहेंसिव कोर्स लेके आया गया है, जिसमें सारे इंपॉर्टेंट टॉपिक जहां से मैक्सिमम नंबर ऑफ क्वेश्चन बन सकते हैं उन सबसे हम इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आपको कराएंगे। और ख़ासकर जो हमारे क्वेश्चन होंगे वो इसी यूपीपीएससी आयोग द्वारा पूछे गए हुए विभिन्न परीक्षाओं में CSAT के प्रश्न या मैथ्स के और भी प्रश्न विभिन्न परीक्षाओं में हम कवर कराएंगे। क्योंकि क्या है कि यूपीपीएससी क्या है, हमेशा क्वेश्चन जो है वो रिपीट करता ही करता है, तो ये कोई बहुत बड़ी बात नहीं होगी कि फिर से BEO में वो CSAT के क्वेश्चन रिपीट कर दे। और सबसे बड़ी बात है कि इस पूरे क्लास में हम CSAT के प्रश्न तो देखेंगे ही, प्रीवियस ईयर प्रश्न तो देखेंगे ही, साथ में ही हम उन प्रश्नों के साथ साथ कॉन्सेप्ट जितने भी हैं वो सब कुछ बहुत अच्छे से देखते चलेंगे, ताकि उससे रिलेटेड अगर क्वेश्चन आ जाता है कुछ नया भी तो हम भी हम अपना वहाँ पे नंबर सिक्योर कर सकें और जो टारगेट 90 है उसे एक जितना अप्रोच हो सकता है, जितना करीब जा सकता है उतना करीब हम जाएं। तो मैं आपके लिए मैथ लेके आया हूँ। मैथ में सबसे पहला चैप्टर NUMBER SYSTEM की हम बात करेंगे। NUMBER SYSTEM में पूछे गए सवाल खासकर यूपीपीएससी आयोग में और यूपीएससी। यूपीएससी का मैं यहाँ पे इसलिए कवर करा दे रहा हूँ क्योंकि यूपीपीएससी जो है यूपीएससी को फॉलो कर रहा है, तो कहीं ना कहीं अगर मैथ्स और रीजनिंग की बात करें तो वो कुछ नया क्वेश्चन डालने नहीं जाएगा, वो क्वेश्चन वहीं से घुमा फिरा के पूछेगा, तो एटलीस्ट हमें वो प्रश्न तो कवर कर लेने चाहिए। चलिए तो बिना देरी किए हम इसे शुरू करते हैं। क्वेश्चन सबसे पहले जो कह रहा है, यहाँ पे तो 20 है, मैंने जहाँ से उठाया है इसमें केवल क्योंकि मैं आपके प्रीवियस ईयर क्वेश्चन उठाया हूँ, तो प्रश्न नंबर एक है, यहाँ पे भले ही बीस है, देखते हैं क्या कह रहा है प्रश्न। दो अंकों की धन पूर्ण संख्या का इसके अंकों को उत्क्रमित करने से बनी संख्या का अनुपात फोर इस टू वन है, ऐसे युग्मों की संख्या कितनी है। ये कहना चाह रहा है कि कोई दो अंक की संख्या है ए बी और उसे अगर पलट दिया जाए, ए बी को बी ए में पलट दिया जाए, तो बोल रहा है कि इसके और इसके बीच में जो अनुपात है वो फोर इस टू सेवन है, तो कितने ऐसे पेयर संभव हैं, किसके, ए बी और बी ए का आपका पेयर पूछ रहा है। तो देखिए इस क्वेश्चन को करने के लिए हम ए बी को लिख सकते हैं टेन ए प्लस बी और बी ए को लिख सकते हैं टेन बी प्लस ए, और ये है फोर इस टू सेवन के रेशियो में, तो हम इसे फोर अपॉन सेवन लिख सकते हैं। अगर इसे सिंप्लीफाई करें, क्रॉस मल्टीप्लाई करें, तो यहाँ पे seventy A plus seven B हो जाएगा और ये फोर्टी b plus four a हो जाएगा। इधर हम चेंज करें, b को अगर इधर लेके आएँ और a को उधर लेके जाएँ या a को इधर ले आएँ तो इधर 66a हो जाएगा और b उधर जाएगा तो कितना हो जाएगा, 40 माइनस सेवन यानी कि 33b हो जाएगा। तो यहाँ से हमें a अपॉन बी जो मिलेगा वो वन अपॉन टू मिलेगा, या a और b का जो रिलेशन होगा वो वन इस टू टू का रिलेशन होगा। तो अभी यहाँ पे एक बात हमें क्लियर हो गई है कि a और b के रिलेशन की बात करें तो वन और टू का रिलेशन है। हम पेयर देखें कि जब जब a की वैल्यू वन होगी तब तब b की वैल्यू टू होगी, यानी संख्या क्या हो सकती है, वो बारह हो सकती है। या a की वैल्यू टू होगी तो b की वैल्यू क्या होगी, फोर होगी, तो संख्या कितनी हो जाएगी, ट्वेंटी फोर हो जाएगी। A की वैल्यू थ्री हो जाए और b की वैल्यू सिक्स हो जाएगी तो कितना हो जाएगा, थर्टी सिक्स हो जाएगा। A की वैल्यू फोर हो जाए और b की वैल्यू एट हो जाए तो कितना हो जाएगा, फोर्टी एट हो जाएगा। यही चार केस पॉसिबल हैं, क्योंकि अभी इसके आगे बढ़ेंगे a बराबर फाइव तो b बराबर क्या हो जाएगा, टेन हो जाएगा। ये पॉसिबल नहीं है। क्यों पॉसिबल नहीं है? क्योंकि जो संख्या आपकी दो अंक की है, a का वैल्यू पाँच रखेंगे, b का वैल्यू दस रखेंगे तो टोटल पाँच सौ दस हो जाएगा, तो ये थ्री डिजिट नंबर हो जाएगा। बात समझ में आई? तो हमारा ये तो केस नहीं हो सकता, इसलिए चार केस पॉसिबल है। तो हमारा जो अभीष्ट उत्तर हो जाएगा वो क्या हो जाएगा, ऑप्शन बी, विकल्प बी हमारा सही हो जाएगा। चलिए दूसरे प्रश्न पे आते हैं। दूसरा प्रश्न क्या कह रहा है, यदि x 25 के बराबर या उससे बड़ा है और y 40 से कम या उसके बराबर है तो निम्नलिखित में से कौन सा एक सदैव सही है। देखिए इस क्वेश्चन को करने के लिए हम सबसे पहले नंबर लाइन ड्रॉ कर लेते हैं। क्वेश्चन आपके स्क्रीन पे भी आप भी देख लीजिए, एक बार समझ लीजिए क्वेश्चन क्या कह रहा है, वीडियो पॉज करके देख सकते हैं, है ना। और उससे पहले जो लोग चैनल सब्सक्राइब ना किए हों, चैनल को आप सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन दबा लें, ताकि जब भी आपका कोई रिवीजन का वीडियो आपका खासकर खंड शिक्षा अधिकारी का अपलोड किया जाए तो आपको तुरंत पता चल जाए, क्योंकि आपके लिए ये परीक्षा बहुत ही ज़रूरी है और 90 नंबर लेके आना है तो आपको वो चीज़ें पढ़नी होगी अंत समय में जहाँ से आपके सबसे ज़्यादा क्वेश्चन पूछे जा रहे हैं। तो टीम का बहुत ही अच्छा प्रयास है ताकि आपके स्कोर को मैक्सिमाइज़ किया जाए। तो हमारे साथ आप जुड़े रहिए, चैनल को सब्सक्राइब करिए और बेल आइकन पुश कर लीजिए। चलिए फिर आगे क्वेश्चन पे आते हैं। क्वेश्चन क्या कह रहा है कि x 25 के बराबर या उससे बड़ा है, तो इसके लिए एक नंबर लाइन हम ड्रॉ करते हैं। नंबर लाइन ड्रॉ करने से हमें थोड़ा आइडिया पता चल जाएगा। ये एक लाइन है, यहाँ पे बोल रही है, मान लीजिए जीरो है और इधर सारी संख्याएँ पॉजिटिव होती हैं, इधर सारी संख्याएँ निगेटिव होती हैं। तो यहाँ पे मान लीजिए 25 है और वो बोल रहा है कि x जो है वो 25 के बराबर है या उससे बड़ा है, मतलब x किधर जाएगा, इधर को जाएगा। और ऐसे ही अगर हम y की बात करें तो y को बोल रहा है कि 40 के बराबर है, तो अगर ये 40 है तो y यहाँ से स्टार्ट होगा, ये 40 से कम है, बराबर है या कम है तो y इधर जाएगा। अभी ओवरलैपिंग एरिया देखें तो हमारा यहाँ पे ये पूरा x है और ये पूरा y है, है ना।
यहाँ पे ये इतनी एरिया हमारी क्या करेगी, ओवरलैप करेगी। तो कहने का मतलब जो x और y के बीच की वैल्यू है वो क्या है, 15 है। अभी देखते हैं ऑप्शन पे आते हैं, क्या कह रहा है, x y से बड़ा है। देखिए अगर हम यहाँ पे कोई वैल्यू लें तो जाहिर सी बात है x y से बड़ा है, लेकिन अगर x की वैल्यू यहाँ पे हम ले लें तो x y से क्या हो जाएगा, छोटा हो जाएगा। Y की वैल्यू मान लीजिए, मान लीजिए y की वैल्यू 40 हो जाए और x की वैल्यू चलिए यहाँ पे हम 30 ले लें, तो अभी एक्स वाई से क्या हो गया, छोटा हो गया, जबकि ये क्या बोल रहा है, एक्स वाई से बड़ा है, तो ये कंडीशन क्या होगी, गलत हो जाएगी। चलिए नेक्स्ट ऑप्शन देखते हैं, क्या कह रहा है, y माइनस एक्स पंद्रह से बड़ा है। अच्छा y की वैल्यू अगर 40 लें और x की वैल्यू 25 ले लें, क्योंकि पॉसिबल तो है ही है, वो बोल रहा है बराबर हो या हो, तो अगर हम इसे y माइनस एक्स करें तो 40 माइनस पच्चीस करेंगे तो 15 आ जाएगा। ये तो बराबर की बात कर रहा है, जबकि ये स्ट्रिक्टली बोल रहा है कि इससे बड़ा है, तो ये भी ऑप्शन क्या हो जाएगा, गलत हो जाएगा। तीसरा चेक करें, y माइनस एक्स पंद्रह से छोटा या उसके बराबर है। अब y माइनस एक्स छोटा है या उसके बराबर है, बराबर तो हो सकता है क्योंकि यहाँ पे हमें मिल गया बराबर 15 आ गया, लेकिन छोटा कैसे हो सकता है, इसके लिए हमें ये चेक करना पड़ेगा कहीं ऐसा तो कुछ नहीं है कि हमें 40 माइनस पच्चीस या y माइनस एक्स की वैल्यू ग्रेटर देन 15 मिल जाए, और ग्रेटर देन 15 मिलने के लिए भाई ये क्या होना पड़ेगा, मैक्सिमाइज इसे कर लो, एक बार मैक्सिमम वैल्यू निकाल लेते हैं कि क्या हो सकता है, तभी तो हम उसे प्रूफ कर लेंगे ये 15 से बड़ा है कि नहीं है। तो y की तो मैक्सिमम वैल्यू कितनी हो सकती है, 40 हो सकती है, है ना, क्योंकि 40 से छोटा ही है, और x की मैक्सिमम वैल्यू बढ़ सकती है, 25 हो सकती है, 26 हो सकती है, कुछ भी हो सकता है, लेकिन ये मैक्सिमम तब होगा जब ये वाली वैल्यू क्या होगी, मिनिमम होगी, और ये वैल्यू मिनिमम होगी मतलब x की वैल्यू मिनिमम तब होगी जब यहाँ पे क्या होगा, 25 होगा। तो y की वैल्यू हम 40 रखेंगे और ये 25 रखेंगे तो यहाँ पे 15 मिलेगा, और इससे अगर हम थोड़ा सा आगे जाएं तो 40 से मान के चलिए अगर हम 26 रखें तो यहाँ पे 14 यानी 15 से कम मिल रहा है। ऐसे ही 40 माइनस हम अगर 27 करें तो 13, तो देखिए 15 से वैल्यू कम मिलती जा रही है, तो ये कंडीशन सेटिस्फाई कर जाएगी कि y माइनस एक्स पंद्रह से छोटा है या उसके बराबर हो सकता है। तो यूपीएससी जो है ऐसे ही क्वेश्चन पूछता है, आपको दिमाग लगाना होता है, वहाँ पे मैथमेटिकल रीजनिंग टाइप में होता है, कंडीशंस आपको फॉलो करनी होती हैं, और यूपीपीएससी आयोग भी इसी को फॉलो कर रहा है, आपको आगे क्वेश्चन देखने को मिलेंगे इसके पैटर्न पे। चलिए हम समय को ना बर्बाद करते हुए आगे क्वेश्चन पे बढ़ते हैं। क्वेश्चन नंबर 22 क्या कह रहा है, आठ अंकों की एक संख्या four two five two seven four six B, संख्या है four two five two seven four six B, ये कोई आपकी संख्या है, बोल रहा है ये तीन से विभाजित होती है, तो शेषफल जीरो आता है। शेषफल जीरो आता है मतलब पूर्ण, हाँ, पूर्णता विभाजित है। बोला बी के कितने मान संभव हैं, तो देखिए बी की जो डिविजिबिलिटी कहती है, बी का विभाजकता का जो नियम कहता है, कहता है किस, सॉरी बी कह रहे हैं तीन आ, का विभाजकता का नियम क्या कहता है कि किसी भी संख्या को तीन से विभाजित होने के लिए उसके अंकों का जो योग है वो क्या होना चाहिए, तीन से विभाजित होना चाहिए। तो अंकों का योग क्या है, चार प्लस दो प्लस पाँच प्लस दो प्लस सात प्लस चार प्लस छः प्लस बी, अगर इन सबको जोड़ें तो चार दो छः, छः पाँच ग्यारह, ग्यारह दो तेरह, तेरह सात बीस, बीस दस तीस, यानी तीस प्लस बी अपॉन तीन। अभी ये संख्या तो तीन से विभाजित है, हमें बी को विभाजित करना है तो बी की वैल्यू क्या हो सकती है जीरो, बी की वैल्यू हो सकती है तीन, बी की वैल्यू हो सकती है छः और बी की वैल्यू हो सकती है नौ, यानी कि चार वैल्यू आपके यहाँ पे पॉसिबल होंगी, तो ये आपका उत्तर सही हो जाएगा। डिविजिबिलिटी रूल पे क्वेश्चन बनते हैं तो एक बार हम डिविजिबिलिटी रूल के कॉन्सेप्ट देख लेते हैं जल्दी से एक मिनट में। एक सारे नंबर एक से डिविजिबल होते हैं, सारे नंबर होंगे। दो से सारे इवन नंबर, सारी सम, सम संख्याएं होती हैं। सम संख्याएं मतलब क्या, ऐसे संख्याएं जिसके इकाई के स्थान पे जीरो हो, दो हो, चार हो, छः हो, आठ हो, तो वो सारी संख्याएं दो से विभाजित होंगी। तीन के लिए आपने चेक कर लिया, चार के लिए अगर कोई भी संख्या है और उसके लास्ट के दो डिजिट अगर चार से विभाजित होता है तो पूरी संख्या चार से विभाजित होगी। पाँच के विभाजकता का नियम कहता है कि कोई भी संख्या हो उसके इकाई के अंक पे या तो जीरो हो या तो पाँच होना चाहिए। छः का विभाजकता का नियम कहता है कि संख्या दो और तीन, दो एंड थ्री, थ्री है ना, टू एंड थ्री, एंड लगा हुआ है, और की बात कर रहा हूँ, तो दो और तीन दोनों से विभाजित होना चाहिए। दो का भी आपको मालूम है, तीन का भी आपको मालूम है। सात कहता है कि संख्या कोई भी हो उसके इकाई के अंक में दो से गुणा कर दिया जाए और उससे जो यहाँ पे आए उससे पूरे संख्या से माइनस कर देने पे जो प्राप्त संख्या मिलती है, अगर वो संख्या सात से विभाजित होती है तो पूरी की पूरी संख्या सात से विभाजित होगी। सात का थोड़ा सा केस पेचीदा है, लेकिन यहाँ पे आप देख सकते हैं आराम से। ये मैं पूरा क्लास का बहुत डिटेल डिविजिबिलिटी वगैरह सब कुछ बताया हुआ हूँ यूट्यूब चैनल पे अपने ही, तो यहाँ पे आप जाके देख सकते हैं कि NUMBER SYSTEM में अगर आपको कोई टॉपिक बहुत डिटेल में देखनी है तो जाइए प्लेलिस्ट में NUMBER SYSTEM में जाइए, आप आराम से उसे देख सकते हैं। <clears throat> चलिए हम नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं। नहीं, आठ की डिविजिबिलिटी चेक कर रहे हैं। आठ के चेक करने के लिए लास्ट का जो तीन डिजिट है वो आठ से डिवाइजेबल होना चाहिए। अगर ऐसा होता है तो पूरी की पूरी संख्या आठ से डिविजिबल होगी। और नौ की डिविजिबिलिटी के लिए आपके अंकों का जो योग है सबको अगर जोड़ लिया जाए तो वो नौ से विभाजित होना चाहिए। तो ये रहा कुछ डिविजिबिलिटी का कॉन्सेप्ट जो हमने जल्दी से देख लिया है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं ताकि फिर हमें ज़्यादा से ज़्यादा क्वेश्चन कम समय में कवर कर लें और हमारा नंबर सर्टेन होता चला जाए। नब्बे क्वेश्चन हमें एग्जाम में सही करने हैं तो कैसे भी सही करने हैं। चलिए क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी थ्री क्या कह रहा है यहाँ पे, कह रहा है कि यदि किसी उचित भिन्न के अंश और हर को उतनी ही धनात्मक मात्रा जो शून्य से अधिक हो से बढ़ा दिया जाए तो परिणामी भिन्न हमेशा मूल्य भिन्न से छोटा होगा, मूल्य भिन्न से बड़ा होगा, मूल्य भिन्न के बराबर होगा या इस प्रकार होगा कि निश्चित रूप से कुछ भी नहीं कहा जा सकता। तो देखिए अगर कोई भी भिन्न ए अपॉन बी है और इसमें हम कोई भी नंबर जोड़ते हैं ऊपर और नीचे दोनों, तो ये जो प्राप्त संख्या होगी ये हमेशा पहले वाले रेशियो से क्या होगी, बड़ी होगी। तो यहाँ पे ऐसी कौन सी कंडीशन सेटिस्फाई कर रही है, हमेशा मूल्य भी भिन्न से बड़ा होगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन 24 क्या कह रहा है, 24 कह रहा है आपका कि कोई मुद्रक किसी पुस्तक के पृष्ठों पर एक से प्रारंभ कर पृष्ठ संख्या डालता है और कुल मिलाकर तीन हज़ार नवासी अंक प्रयोग में लाता है। इस पुस्तक में कितने पृष्ठ हैं? क्वेश्चन बहुत अच्छा है। ऐसा समझिए कि कोई प्रिंटिंग करने वाला है और वो किताबें छाप रहा है, तो जब बुक की नंबरिंग कर रहा है तो नंबर करते समय वो जो टोटल अंक यूज कर रहा है वो तीन जीरो आठ नौ यूज़ किया है। ऐसे समझिए कि मान के चलिए कि अगर पंद्रह पेज की बुक बनाया वो तो उसे कितने अंक यूज़ करने पड़ेंगे? एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः, सात, आठ, नौ, ये तो पेज नंबर नौ हो गए, फिर दस, फिर ग्यारह, फिर बारह, फिर तेरह, फिर चौदह और फिर पंद्रह। अभी देखिए तो कितने अंक यूज हो गए, नौ तो यहाँ यूज हो गए, प्लस नौ दो ग्यारह, ग्यारह दो तेरह, तेरह दो पंद्रह, पंद्रह दो सत्रह, सत्रह दो उन्नीस, उन्नीस दो इक्कीस। पंद्रह पेज में ही टोटल कितने यूज हो गए हैं, इक्कीस। तो वही कह रहा है कि उसने कितने यूज किए हैं, तीन जीरो आठ नौ, तो पेजों की संख्या कितनी होगी। तो ऐसा क्वेश्चन करने के लिए हम थोड़ा सा यहाँ पे लॉजिक लगाते हैं, काउंटिंग यहाँ पे लॉजिक होता है, ऐसा कुछ होता नहीं। क्वेश्चन कई बार इस पर पूछते हैं, लेकिन आप देख लीजिए कैसे करते हैं ऐसे क्वेश्चन। कई बार पूछा गया है, ऐसा नहीं है कि एक बार पूछा गया है, बहुत हमेशा से पूछता आया है और ऐसा कोई आश्चर्य की बात नहीं होगी अगर आपकी खंड शिक्षा अधिकारी में भी ऐसा क्वेश्चन पूछ ले। तो चलिए देखते हैं कि इसे कैसे करेंगे। देखिए जब शुरू में वो एक से नौ तक वो कर रहा होगा पेज की नंबरिंग, तो टोटल नौ पेज यूज होंगे, अंक कितने यूज होंगे, नौ। जब वो दस से निन्यानवे कर रहा होगा तो उसके पास पेज कितने होंगे, निन्यानवे माइनस दस एट्टी नाइन प्लस एक नब्बे, नब्बे पेज होंगे और प्रत्येक पेज पे दो यूज हो रहे हैं अंक, तो कितने अंक यूज हो जाएंगे, एक सौ अस्सी। ठीक ऐसे जब वो सौ से नौ सौ निन्यानवे जाएगा तो टोटल पेज होगा नौ सौ और प्रत्येक पेज पे तीन अंक यूज हो रहा है तो कितना हो जाएगा, सत्ताईस सौ। अभी इसे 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 जोड़ें तो नौ प्लस एक सौ अस्सी प्लस सत्ताईस सौ मिला के कितना हो जाएगा, अट्ठाईस सौ अस्सी यानी टू एट एट नाइन। इतने अंक उसने यूज कर लिए हैं। कितने पेजों में, इतने पेजों में नौ सौ प्लस नब्बे प्लस नौ यानी कि नौ सौ नब्बे यानी नौ सौ निन्यानवे पेज में उसने टू एट एट नाइन अंक यूज कर लिए हैं। लेकिन क्वेश्चन कह रहा है कि अंक तो इसने तीन हज़ार नवासी किए, तो तीन हज़ार नवासी में से अगर हम इसे माइनस कर दें तो अभी भी हमारे पास दो सौ अंक बचे हैं। अब अगर वो काउंटिंग करना शुरू करेगा तो एक हज़ार पेज पे आ जाएगा और एक हज़ार से जैसे स्टार्ट करेगा तो हर पेज पे कितने अंक यूज करेगा, चार। तो एक पेज पे चार अंक यूज हो रहा है, टोटल अंक है दो सौ, कितने पेज उसे एक्स्ट्रा लगेंगे, पचास पेज और लगेंगे। तो इसे पचास इसमें जोड़ दिया जाए तो टोटल हमारा आंसर कितना आ जाएगा, वन जीरो फोर नाइन। तो आपका उत्तर हो जाएगा विकल्प सी वन जीरो फोर नाइन आपका अभीष्ट उत्तर होगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं। क्या कह रहा है कि संख्या वन थ्री सिक्स एक सौ छत्तीस है, इसमें फाइव बी सेवन को जोड़ा जा रहा है तो योगफल जो आ रहा है वो सेवन ए थ्री आ रहा है, जहाँ ए और बी पूर्णांक है। यह दिया गया है कि सेवन ए थ्री यथार्थता तीन से विभाजित है। अच्छा, अगर ये तीन से विभाजित है तो हमने तीन का विभाजकता का नियम अभी देखा, ये क्या होना चाहिए, सात तीन दस प्लस ए बराबर तीन, ये तीन से डिविजिबल होना चाहिए। तो ए की वैल्यू क्या हो सकती है, दो, ए की वैल्यू क्या हो सकती है, पाँच, ए की वैल्यू क्या हो सकती है, आठ। और कोई वैल्यू पॉसिबल हो सकती है? नहीं पॉसिबल हो सकती है। तो ये तो ए का मान है, है ना। ए का मान अगर आप समझिए, हमें पता क्या करना है, बी का मान पता करना है। तो अगर ए का मान दो हो तो ये संख्या क्या होगी, यहाँ पे लिखें वन थ्री सिक्स और फाइव बी सेवन जोड़ने पे हमारा आना चाहिए सेवन टू थ्री। और सेवन टू थ्री कब आएगा भाई, सात छः तेरह तो यहाँ पे आ रहा है, तेरह का तीन एक कैरी आएगा तो तीन एक चार, ये पूरा मिलेगा चार प्लस बी, लेकिन यहाँ पे तो केवल दो ही है, जबकि ये चार से ज़्यादा होगा तो ये पॉसिबल नहीं होगा। चलिए ए की वैल्यू अगर हम पाँच रख दें तो ए की वैल्यू पाँच रख देंगे तो ये संख्या कितनी हो जाएगी, ये संख्या हो जाएगी सेवन फाइव थ्री। तो सात छः तेरह तीन एक कैरी आया, तीन एक चार, तो बी की वैल्यू क्या हो जाएगी, बी की वैल्यू हो जाएगी यहाँ पे वन। आगे बात समझ में। फिर क्या कह रहा है, अगर हम ए की वैल्यू यहाँ पे आठ रखें, ए की वैल्यू अगर आठ रखें तो यहाँ पे क्या हो जाएगा। अच्छा देखिए यहाँ पे हमने जब ए, ए की वैल्यू पाँच ली थी तो तीन एक चार तो हुआ चार, और यहाँ पे पाँच है तो बी की वैल्यू क्या हो जाएगी वन, तो यहाँ पे तो केवल पाँच रह जाएगा। लेकिन जब इसे जोड़े एक और पाँच तो छः ही होता है, यहाँ से एक कैरी इसे इधर भी आना ज़रूरी है। <clears throat> तो एक कैरी अगर इधर आना ज़रूरी है तो जाहिर सी बात है कि ये वाली संख्या बड़ी होनी चाहिए। तो यहाँ पे जब एक आ, ना दो होगा ना पाँच होगा तो बी की ए की वैल्यू आठ यूज करेंगे, ए की वैल्यू आठ यूज करेंगे तो यहाँ पे आठ चार बारह हो जाएगा, है ना, यहाँ पे कर लेते हैं, है ना। तो ए की वैल्यू अगर यहाँ पे आठ हो गई है तो चार और इसे आठ बनाने के लिए बी की वैल्यू कितनी यूज करेंगे भाई, तीन प्लस एक चार हो गया है, है ना। ए की वैल्यू आठ आ गया है, हमने पहले से वहाँ पे कर लिया है क्योंकि ये तो हमारा डिविजिबल बता रहा है। तो अगर इसे आठ करेंगे तो तीन एक चार, तो यहाँ पे मैक्सिमम कितना हो सकता है, चार हो सकता है। क्लियर। तो ऐसे ये क्वेश्चन हम कर लेंगे। इसे करने का एक तरीका ऐसा भी है, समझिएगा, इसे मैं रफ कर दूं, इरेज कर दूं ताकि थोड़ा और क्लियर हो। जब हम इसे जोड़ रहे हैं कि एक तीन छः में फाइव बी सेवन, आप डायरेक्ट इसे सोच सकते थे कि भाई ये सात छः तेरह का तीन हो रहा है। क्लियर। कैरी कितना आएगा, एक आएगा, एक यहाँ पे आएगा तो ये तीन कितना होगा, चार। अभी इसे पूरा जोड़ा जाए, मैं इसकी बात कर रहा हूँ, पूरा अगर जोड़ा जाए तो ये हुआ चार प्लस बी, और आना कितना चाहिए, यहाँ पे आना चाहिए सेवन ए थ्री, है ना।
ये बोल रहा था कि तीन से विभाजित है, तो तीन से विभाजित होने के लिए 10 प्लस ए बराबर तीन से विभाजित होना चाहिए। तो ए की वैल्यू क्या हो गई थी वहाँ पे, दो हो सकती थी, तभी तो बारह होगा। ए की वैल्यू पाँच हो सकती थी और ए की वैल्यू आठ हो सकती थी। तो अगर ये सेवन टू थ्री हो जाता, यहाँ पे हम ऐसे सोच सकते थे, तो यहाँ पे है टू और ये तीन और एक है चार, तो चार पहले से ही ज़्यादा हो गया है, जबकि यहाँ पे आना है कम, तो यहाँ पे कैरी भी एक आना है। तो ऐसे केस में हम क्या यहाँ पे कर सकते हैं, अगर b की वैल्यू आठ रख दें तो कितना आ जाएगा, आठ चार बारह, और बारह में दो हो जाएगा तो फिर कैरी एक आ जाएगा सात, तो b का एग्जैक्ट जो उत्तर मिल जाएगा एकमात्र संभव मान वो क्या हो जाएगा, आठ हो जाएगा। तो इसका जो सही आंसर होगा वो एट होगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या कह रहा है कि यदि x माइनस थ्री और माइनस वन के बीच में है तथा y माइनस वन और वन के बीच में है तो x square minus y square निम्नलिखित में से किन के बीच में होगा। क्वेश्चन अच्छा है, यूपीएससी हमेशा अच्छा क्वेश्चन पूछता है, यूपीएससी है तो CSAT में भी अच्छा ही पूछता है। NUMBER SYSTEM के ऐसे क्वेश्चन अक्सर आपको कैट के एग्जाम में मिलते हैं, है ना। चलिए फिर भी देखते हैं क्या है कि x माइनस थ्री और माइनस वन के बीच में है, तो x अगर माइनस थ्री और माइनस वन के बीच में है तो एक्स स्क्वायर कहाँ से कहाँ तक लाई करेगा, नाइन से वन के बीच में। ठीक है, से बोल रहा है कि y जो है माइनस वन के और वन के बीच में है, तो अगर हम इसका स्क्वायर करेंगे तो जो y स्क्वायर होगा वो जीरो से वन के बीच में हो जाएगा, क्योंकि यहाँ पे भी वन मिल जाएगा, यहाँ पे भी वन मिल जाएगा, निगेटिव कभी नहीं होगा, तो जीरो से वन के बीच में वाई स्क्वायर लाई करेगा। तो यही पूछ रहा है कि x square minus y square किसके बीच में लाई कर सकता है। तो लाई करने के लिए भाई रेंज हमें निकालना है तो हम मिनिमम और मैक्सिमम वैल्यू निकालेंगे। मिनिमम वैल्यू निकालने के लिए x square minus y square का मिनिमम वैल्यू निकालने के लिए ये हमारा मैक्सिमम होना चाहिए और ये हमारा मिनिमम होना चाहिए। तो ये मैक्सिमम तो हमारा क्या हो सकता है, वन ही हो सकता है, और ये मिनिमम क्या हो सकता है, ये भी वन हो सकता है। तो वन माइनस वन क्या हो जाएगा, जीरो, तो मिनिमम वैल्यू तो हमारी जीरो हो जाएगी। ऐसे ही अब हमें मैक्सिमम निकालना है तो मैक्सिमम निकालने के लिए ये मैक्सिमम होना चाहिए, ये मिनिमम होना चाहिए। तो इसकी तो मिनिमम वैल्यू जीरो हो सकती है, इसकी मैक्सिमम वैल्यू वन नाइन हो सकती है, तो नाइन माइनस जीरो पे नाइन हो जाएगी, इसलिए x square minus y square का रेंज क्या आएगा, जीरो से नौ आएगा। अलजेब्रा NUMBER SYSTEM मिला के क्वेश्चन था, बहुत अच्छा क्वेश्चन था ये। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं। x और y एक के अलावा धन पूर्णांक है तथा y x से बड़ा है, निम्नलिखित में से कौन सा सबसे बड़ी संख्या को निरूपित करता है। ठीक है, x और y एक तो नहीं हो सकता, तो हम y को बराबर तीन मान लें, x बराबर दो मान लें। अभी चेक कर लें क्या बड़ा है। अगर हम एक्स वाई लें तो एक्स वाई बराबर हो जाएगा तीन गुणे दो बराबर छः, एक्स अपॉन वाई करें तो हो जाएगा टू अपॉन थ्री यानी कि जीरो पॉइंट सिक्स सिक्स। अगर हम वाई अपॉन एक्स करें तो थ्री अपॉन टू यानी कि जो हो जाएगा वन पॉइंट फाइव। और अगर एक्स प्लस वाई यानी फाइव और एक्स वाई सिक्स ये करें तो यहाँ पे हमारा कितना जाएगा, एट जीरो पॉइंट एट समथिंग जाएगा। तो सबसे बड़ा कौन सा है, यही आपको दिख रहा है, इसलिए आपका अभीष्ट उत्तर क्या हो जाएगा, एक्स वाई हो जाएगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या कह रहा है, कह रहा है कि यदि x माइनस वाई बराबर आठ हो तो निम्नलिखित में से कौन सा से सत्य होना ही चाहिए। अभी देखिए पहला क्या कह रहा है, पहला कह रहा है कि एक्स वाई के किसी भी मान के लिए एक्स तथा वाई दोनों धनात्मक होने चाहिए। बोला दोनों पॉजिटिव होगा तभी एक्स माइनस वाई बराबर आठ होगा, ऐसा नहीं है। अगर एक्स बराबर, यहाँ पे मैं एक्स बराबर छः ले लूँ और वाई बराबर माइनस का टू ले लूँ तो ठीक है, तब भी तो हो जाएगा। अभी आठ आ गया कि नहीं आ गया, तो ये कहाँ दोनों को पॉजिटिव होना जरूरी है क्या, ऐसा कोई ज़रूरी नहीं है, तो ये तो गलत हो जाएगा। फिर क्वेश्चन नंबर टू क्या कह रहा है कि एक्स वाई के किसी भी मान के लिए यदि एक्स धनात्मक है तो वाई ऋणात्मक होना चाहिए। किसी भी मान के लिए बोला है कि अगर x को पॉजिटिव दे दे तो y को नेगेटिव ही होना चाहिए, ऐसा जरूरी नहीं है। X को मैं कह रहा हूँ कि बारह हो जाए और y पॉजिटिव में चार हो जाए, है ना, तो भी तो आठ आएगा, तो ये भी कंडीशन क्या हो जाएगा, गलत हो जाएगा। तीसरा क्या कह रहा है, एक्स वाई के किसी भी मान के लिए यदि एक्स ऋणात्मक है, बोल रहा है एक्स माइनस वाई तो बराबर आठ है और यही माइनस है, तो अगर ये माइनस है तो ये भी संख्या माइनस में होनी चाहिए और बड़ी होनी चाहिए। समझिए अगर ये माइनस दो है तो प्लस का आठ बनाने के लिए y की वैल्यू क्या होनी चाहिए, माइनस का दस होना चाहिए, तभी तो माइनस माइनस प्लस करेगा और इसलिए जाके फिर आठ देगा। लेकिन ये क्या बोल रहा है, y धनात्मक होना चाहिए, तो ये तो एकदम गलत हो जाएगा। इस ऐसा करने पे हमारा तीनों स्टेटमेंट गलत है, तो आपका अभीष्ट उत्तर कौन सा हो जाएगा, अभीष्ट उत्तर आपका डी हो जाएगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या कह रहा है कि एक संख्या तीन अंकों से बनी है जिनमें मध्य वाला अंक शून्य है और उनका योग चार है। यदि प्रथम और अंतिम अंक का विनिमय इंटरचेंज करने पर बनी संख्या स्वयं उसी से एक सौ अट्ठानवे अधिक है तो प्रथम व अंतिम अंक के बीच अंतर होगा। तीन अंकों की संख्या है ए बी सी और फिर बोला है कि बीच का अंक शून्य है, इसकी वैल्यू जीरो बता रहा है, यानी कि संख्या है ए जीरो सी। अभी बोल रहा है कि इसे पलट देने पे सी जीरो ए कर दें तो इनके बीच में जो अंतर आता है वो एक सौ अट्ठानबे आता है। एक कंडीशन ये भी दे रहा है कि इनका जो योग है वो चार है, तो अगर योग चार है और पलट देने पे एक सौ अट्ठानबे है तो ये बात तो समझ में आ रही है कि ये दोनों संख्या अलग अलग होंगी, और अलग अलग होंगी तो ए और सी मिला के चार कब दे सकते हैं, या एक हो, ये तीन हो, या ये दो हो, ये दो हो, या तीन हो, ये एक हो। लेकिन इनका अलग होना ज़रूरी है क्योंकि अंतर एक सौ अट्ठानबे होना चाहिए। अभी समझिएगा दोनों टू जीरो टू हो जाएं तो पलटने पे भी तो वही रह जाएंगे, तो माइनस करने पे क्या आ जाएगा जीरो, तो ये तो कंडीशन नहीं होगा, या तो ये होगा या तो ये होगा, और दोनों केस में इसका अंतर पूछ रहा है तो अंतर तो दोनों केस में आपको दो ही मिल रहा है, इसलिए सही उत्तर क्या हो जाएगा, ऑप्शन बी आपका सही उत्तर हो जाएगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं। क्वेश्चन नंबर थर्टी क्या कह रहा है, एक दो अंकीय संख्या को उत्क्रमित किया गया, उन दो संख्याओं में से बड़ी संख्या को छोटी संख्या से विभाजित किया गया, बृहत्तम संभव शेषफल क्या है।
ऐसा समझिए कि अगर ऐसा केस आता है, ये तो एक स्टैटिक भी क्वेश्चन हो गया कि कोई भी दो अंकों की संख्या है ए बी और बी ए है, तो इसे पलट देने पे अगर बड़ी वाली संख्या से छोटी वाली संख्या से बड़ी वाली संख्या को छोटी वाली संख्या से भाग देते हैं तो हमेशा जो मैक्सिमम रिमाइंडर आता है वो आपका 45 ही आता है। कैसे आता है ये हम देख लें। मान के चलिए कि संख्या 12 हो, है ना, इसे पलट देंगे तो क्या हो जाएगा, 21 हो जाएगा। बोला 21 बटे बारह, अभी करेंगे तो रिमाइंडर क्या आएगा, 9 आएगा। लेकिन वो पूछ रहा है कि वृहत्तम संभव शेषफल कितना है, मैक्सिमम कितना हो सकता है। तो ये मैक्सिमम होने के लिए ये नंबर भी, डिनोमिनेटर भी मैक्सिमम होना चाहिए, क्योंकि शेष मैक्सिमम कब होगा, जब आप जिससे भाग दे रहे हैं वो वैल्यू आपकी बड़ी होगी तभी तो शेष मैक्सिमम होगा। तो ऐसा करने के लिए हमें इसे मैक्सिमम करना पड़ेगा। तो ये डिनोमिनेटर मैक्सिमम कितना हो सकता है, अभी आप दिमाग लग-, में सोचोगे तो ये बोलोगे कि ये निन्यानवे हो सकता है मैक्सिमम। तो अगर ये निन्यानवे होगा तो इसे पलटेंगे तो ऊपर भी तो निन्यानवे हो जाएगा, तो शेष कितना बचेगा, जीरो, निन्यानवे नहीं हो सकता। अभी आप सोचोगे अट्ठानवे फिर हो सकता है, तो अगर ये अट्ठानवे है तो ऊपर वाली संख्या क्या हो जाएगी, एट्टी नाइन। लेकिन इसने क्या कहा, उन दो संख्याओं में से बड़ी संख्या को छोटी संख्या से विभाजित किया जाता है, तो ये क्या हो जाएगा, केस उल्टा हो जाएगा, फिर ये कंडीशन फॉलो नहीं करेगी। तो ऊपर वाला इससे बड़ा ना हो पाए इसलिए हम डिनोमिनेटर को मैक्सिमम कितना रख सकते हैं, 49 रख सकते हैं, तभी यहाँ पे 94 होगा और 94 अपॉन 49 करेंगे तो 45 हमारा रिमाइंडर आएगा और यही हमारा मैक्सिमम संभव मान है। तो ये क्वेश्चन खासकर CSAT वगैरह में बहुत ज़्यादा पेट रहते हैं। अभी आपका जो BEO का एग्ज़ाम है इसमें भी ऐस बहुत आराम से इस क्वेश्चन को पूछ सकता है, बहुत ही एक्सपेक्टेड क्वेश्चन होता है। कोई आप एकदम समझिए कि ए बी दो अंकों की संख्या उसे बी ए में पलटा जाता है, इसमें बहुत सारे प्रश्न बनते हैं और हर दूसरे एग्जाम में आपको ऐसे प्रश्न मिल जाते हैं देखने को। तो इसके सारे कॉन्सेप्ट क्लियर होने चाहिए। मैं यहाँ पे कुछ कॉन्सेप्ट आपको बता देता हूँ जो कभी एग्जाम में आ जाए तो आप उससे हेल्पफुल होंगे। कोई भी संख्या मान लीजिए ए बी है और उसे पलट के लिख दिया जाए बी ए, ठीक। तो अगर हम इन दोनों का डिफरेंस लें, माइनस करें, मतलब ऐसा माइनस करें कि बड़ी में से छोटा माइनस करें, इसलिए मैंने मॉड लगा दिया कि पॉजिटिव ही रहे। बड़े में से छोटा माइनस करेंगे तो जो उनका अंतर होगा वो हमेशा नाइन का एक मल्टीपल होगा, नाइन का मल्टीपल होगा और यहाँ पे जो मल्टीपल है मतलब नाइन इंटू एक्स होगा और ये एक्स की जो वैल्यू होगी हमेशा इनके बीच का अंतर होगा, एक्स बराबर क्या होगा, ए माइनस बी पॉजिटिव में, है ना। को कभी भी आप देख लीजिए, जैसे क्या है, मैं भी अब लेता हूँ बारह है, बारह को आप पलटेंगे तो इक्कीस, इक्कीस में से बारह माइनस करेंगे तो कितना आएगा नौ, और ये और कुछ नहीं नौ गुणे एक लिखा है, एक क्या है, ये दो माइनस एक ही तो एक है। अभी आप समझिए 27 ले लूँ तो इसे पलटेंगे तो हो जाएगा 72 और 72 में से 27 माइनस करेंगे तो हमारा आ जाएगा 45। 45 को क्या लिख सकते हैं, 9 इंटू फाइव, मैंने बोला 9 का मल्टीपल, और ये 5 कहाँ से आया, 7 माइनस टू। तो ये कंडीशन हमेशा सही होती है, ये बहुत अच्छा कॉन्सेप्ट है, इस पर बहुत सारे प्रश्न पूछे भी जाते हैं, आगे भी देखने को मिल सकता है प्रश्न, देखेंगे। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या कह रहा है, नेक्स्ट क्वेश्चन है कुछ दो अंकीय संख्याएं हैं, इन संख्याओं में इनके अंकों को उलट देने पर बनने वाली संख्याओं का अंतर सदैव 27 रहता है। अभी मैंने बताया ना कि इससे क्वेश्चन बनते हैं और तुरंत क्वेश्चन आ गया। ये ए बी है तो पलट के लिखेंगे बी ए और इनका डिफरेंस बोल रहा है हमेशा 27 रहता है। तो आपको मालूम है कि 9 का मल्टीपल होता है तो ये नौ गुणे तीन हो जाएगा और ये तीन तब होगा जब ये ए माइनस बी होगा, तो ए माइनस बी बराबर क्या होगा आपका, तीन होगा। ये बात समझ में आ गई। ऐसी अधिकतम कितनी दो अंकीय संख्याएँ हो सकती हैं, तो भाई ए माइनस बी यानी ए और बी की ऐसी वैल्यू चूज करें कि हमेशा क्या है, तीन आए। तो ए अगर नौ होगा तो बी कितना होगा, छः होगा। ए अगर आठ होगा तो बी कितना होगा, पाँच होगा। ए सात हो तो बी चार, ए छः हो तो बी तीन, ए पाँच हो तो बी दो और ए चार हो तो बी एक। इतने मान संभव हैं, तो तीन तीन छः मान संभव हैं। इसमें आपका कोई भी ऑप्शन नहीं दिया है तो उत्तर हो जाएगा उपर्युक्त में से कोई नहीं। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका क्या कह रहा है, कह रहा है कि कुछ तीन अंकीय संख्याओं का निम्नलिखित विशेषताएं हैं, सभी तीन अंक भिन्न भिन्न हैं। हाँ, क्या कह रहा है कि सभी तीन अंक भिन्न भिन्न हैं। तो स्टेटमेंट दो कह रहा है कि संख्या सात से विभाजित होती है और तीसरा कह रहा है संख्या के अंकों को उलट देने पर बनने वाली संख्या भी सात से विभाजित होती है। देखिए ये जो क्वेश्चन है क्योंकि सेवन का डिविजिबिलिटी है और अगर आप इसे जनरली सोचेंगे तो काफ़ी आपका समय ले जाएगा क्योंकि इसका कोई भी शॉर्ट ट्रिक नहीं है, ऐसे आप जनरली सोच नहीं सकते हो। जब भी सात का डिविजिबिलिटी चेक करना होता है समय ले जाता है। एक बार हम थोड़ा सा डिस्कस कर लेते हैं, फिर मैं सीधा इसके आंसर पे आता हूँ ताकि आपका समय बहुत ज़्यादा बेकार ना हो। देखिए क्या कह रहा है कि कुछ तीन अंकीय संख्या है, मान लीजिए वो संख्या ए बी सी है, है ना, अंक उसके ए हैं, बी हैं और सी हैं। चलिए क्या ए हैं और बी हैं और सी हैं, हम लिख लेते हैं ए बी सी, तीन है कोई संख्या। अभी क्या कह रहा है कि ये सात से विभाजित होती है, तो मैंने बोला था सात से डिविजिबिलिटी चेक करने के लिए यहाँ पे दो से गुणा करेंगे और इसमें से माइनस करेंगे। फिर बोला संख्या के अंकों को उलट देने पर भी बनने वाली संख्या सात से विभाजित होती है, और ये भी बोला है कि तीनों अंक ये भिन्न भिन्न हैं। तो भाई तीन अंक की संख्या सौ से शुरू होती है, नौ सौ निन्यानवे तक जाती है, और पहली संख्या एक सौ पाँच से शुरू होगी, विभाजित होगी, और नौ सौ निन्यानवे के करीब देख लेंगे कि कौन सी संख्या सात से विभाजित है। एक बार चेक कर ले तो नौ सौ निन्यानवे को सात से भाग देंगे तो सात एक बार जाएगा, तो दो बचेगा उनतीस, सात चौक अट्ठाईस, एक बचेगा उन्नीस, सात दूनी चौदह, पाँच बचेगा, यानी पाँच इसमें से माइनस कर दें तो नाइन नाइन फोर वो संख्या होगी लास्ट वाली जो सात से डिविजिबल होगी। अभी टोटल कितनी ऐसी तीन अंक की संख्याएं हैं जो सात से विभाजित हैं, तो उसके लिए हम क्या करेंगे, नौ सौ चौरानवे माइनस एक सौ पाँच बटे सात प्लस एक करेंगे, है ना। ऐसा करने पे हमें ये तो पता चल जाएगा कि वो सारे तीन अंक की संख्याएं पता चल जाएंगी जो सात से विभाजित हैं, लेकिन उसमें बहुत सारी संख्याएं होंगी जिनके अंक सेम रहेंगे, तो अंक सेम नहीं रहने हैं, डिफरेंट डिफरेंट होने हैं, तो उन्हें सॉर्ट आउट करना पड़ेगा और फिर उसको रिवर्स करके फिर चेक करना पड़ेगा कि सात से विभाजित है कि नहीं है। तो ये आपका समय ले जाएगा। अगर ऐसा प्रश्न एग्जाम में आता है तो मैं ये बोलूँगा कि आप इसे सबसे अंत में लगाएं जब आपके सारे प्रश्न हो जाएं तब, वरना कोई ज़रूरी नहीं होती कि एग्जाम में सारे प्रश्न लगाएं, ये टाइम टेकिंग होता है। फिर भी मैं आपको यहाँ पे बता दे रहा हूँ कि जो उत्तर आएगा वो वन सिक्स एट होगा और इसी को पलट लिख के लिख दें तो एट सिक्स वन हो जाएगा। दूसरा है टू फाइव नाइन और इसी को पलट के लिख दें नाइन फाइव टू। यही ऐसे चार संख्याएँ हैं जो इनके अंक भी भिन्न भिन्न हैं, सात से विभाजित हैं और इन्हें पलट के लिखेंगे तो भी ये सात से विभाजित होंगे। चलिए तो हम नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं, इस पे बहुत ज़्यादा समय गंवाए बिना। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या कह रहा है, क्वेश्चन नंबर थर्टी थ्री कह रहा है आपका कि निन्यानवे तथा एक हज़ार के बीच ऐसी कितनी संख्याएं हैं जिनमें अंक आठ इकाई के स्थान पे है। तो इकाई के स्थान पे आठ है, बोल रहा है निन्यानवे से एक हज़ार के बीच में, इसमें तो ना आठ है ना इसमें आठ है, यानी वो संख्या कहाँ से होगी, सौ से लेके नौ सौ निन्यानवे के बीच में होगी। पहली संख्या होगी एक सौ आठ और लास्ट संख्या होगी नौ सौ अट्ठानवे। अभी देखिए यहाँ पे हम इसे परमुटेशन कॉम्बिनेशन से करें तो उस, उन सब की भी ज़रूरत नहीं होगी, बहुत आसानी से इसे कर सकते हैं। उसने बोल दिया कि आठ, तो यहाँ पे हमारा फिक्स ही हो गया, यूनिट डिजिट पे आठ आएगा। अभी यहाँ पे कितने डिजिट आ सकते हैं, यहाँ पे जीरो छोड़ के बाकी कुछ भी आ सकता है, एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ नौ, तो एक से नौ तक कुछ भी आ सकता है, तो टोटल नौ संख्याएं यहाँ आ सकती हैं। और यहाँ पे जीरो भी आ सकता है, तो टोटल दस संख्याएं यहाँ आ सकती हैं, तो नौ गुणे दस टोटल पेयर बन सकता है, यानी कि टोटल नब्बे संख्याएँ हो सकती हैं। ये आपका सही उत्तर हो जाएगा नब्बे। चलिए क्वेश्चन नंबर थर्टी फोर पे आते हैं। क्या कह रहा है कि यदि आर और एस दोनों अलग अलग पूर्ण संख्याएं हों और दोनों पाँच से विभाजित हों तो इनमें से कौन सा अनिवार्यता सही नहीं है। बोला आर है और एस है, दो ऐसी संख्याएं हैं जो पाँच से दोनों डिविजिबल हैं, ठीक है। तो ठीक है, अगर दोनों पाँच से डिविजिबल हैं तो हम एक संख्या मान लेते हैं दस है, एक दूसरी संख्या क्या है पंद्रह। तो बोला आर माइनस एस पाँच से विभाजित होगी, चलिए इसे पंद्रह ले लेते हैं ताकि बड़ा हो जाए, दिक्कत ना हो।
आर बराबर हमने मान लिया पंद्रह और एस बराबर हमने मान लिया दस, ठीक। तो अगर हम पंद्रह माइनस दस करेंगे तो पाँच आएगा और पाँच पाँच से विभाजित होगी तो ये कंडीशन सही हो जाएगा। फिर बोला आर प्लस एस दस से विभाजित हो, हम पंद्रह कर लें और ये दस कर लें तो हो जाएगा पच्चीस, पच्चीस दस से विभाजित नहीं होगा तो ये कंडीशन क्या हो जाएगा, गलत हो जाएगा, तो यही कंडीशन अनिवार्यता सही नहीं होगी। कुछ हम यहाँ पे जनरल से थोड़े समय में कॉन्सेप्ट देख लेते हैं। कभी भी कोई भी नंबर अगर मान लीजिए एन वन है उसे ए से विभाजित किया जाए और दूसरा नंबर एन टू है उसे भी ए से विभाजित किया जाए, तो अगर N one plus N two को जोड़ दें तो वो भी ए से विभाजित होगा, ठीक है। ठीक ऐसे अगर N one N two N two को आ, हम गुणा कर दें तो वो भी ए से विभाजित होगा, साथ ही साथ N one into N two A square से भी विभाजित होगा। अगर हम माइनस कर दें, N one minus N two कर दें तो वो भी ए से विभाजित होगा, लेकिन अगर हम भाग कर दें तो कुछ भी कहा नहीं जा सकता है। तो ये तीन आपके केस थे, मैंने आपको जनरल से बता दिए हैं। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या कह रहा है कि तीन अभाज्य संख्याओं का योग सौ है, यदि उनमें से एक संख्या दूसरे से चौबीस अधिक हो तो तो उनमें से दूसरी संख्या क्या है। ये आपका UPPCS का भी 2019 का ही क्वेश्चन है, पिछले वर्ष ही आया हुआ है। बहुत ही अच्छा क्वेश्चन था और ऐसा क्वेश्चन बच्चों का थोड़ा समय भी ले गया था CSAT में, बहुत सारे बच्चे बोले थे कि इनसे लगा नहीं छूट छूटा, तो ऐसा नहीं था। अगर इसे आप गो थ्रू ऑप्शन से करते तो आसानी से हो जाता। एक बार अगर आप सात चेक करें तो बोल रहा है कि दूसरी संख्या चौबीस अधिक है तो सात प्लस चौबीस हो जाएगा इकतीस, और इकतीस और सात जोड़ेंगे तो ये हो जाएगा अड़तीस, तो तीसरी संख्या क्या होनी चाहिए, तीसरी संख्या हो जाएगी आपकी बयालीस, लेकिन वो बोल रहा है कि तीनों संख्या अभाज्य होनी चाहिए, जबकि बयालीस अभाज्य नहीं है तो सात नहीं होगा। ठीक ऐसे ही अगर हम सिक्सटी वन चेक कर लें तो हमारा एक बार चेक करते हैं, 61 चेक कर लें तो एक संख्या मान लीजिए 61 है तो दूसरी 61 माइनस ट्वेंटी फोर ले लीजिए तो कितना हो जाएगा, इकसठ में से 24 जाएगा, 11 में से 4 गई 7, 5 में से 2 गई 3, तो एक संख्या इकसठ हो गई, दूसरी सैंतीस हो गई, तो इकसठ प्लस सैंतीस जोड़ेंगे ये आएगा अट्ठानवे, और तीसरी संख्या 2 हो जाएगी, तभी तो 100 पूरा होगा। तो ये भी अभाज्य है, ये भी अभाज्य, ये भी अभाज्य है, यानी कि यही आपका अभीष्ट उत्तर हो जाएगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या कह रहा है, कह रहा है कि निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। प्रत्येक अपरिमेय संख्या एक वास्तविक संख्या होती है। स्टेटमेंट टू कह रहा है कि प्रत्येक वास्तविक संख्या एक परिमेय संख्या होती है। तीसरा कह रहा है प्रत्येक प्राकृतिक संख्या एक वास्तविक संख्या होती है। चौथा कह रहा है प्रत्येक पूर्णांक एक वास्तविक संख्या होती है। देखिए क्लासिफिकेशन का क्वेश्चन है तो मैं आपको क्लासिफिकेशन जल्दी में बता दे रहा हूँ थोड़ा सा NUMBER SYSTEM का, ताकि एग्जाम में अगर ऐसा क्वेश्चन आपके आते हैं तो क्लासिफिकेशन से आप कर ले जाएं। ये थ्योरी बेस्ड क्वेश्चन होते हैं, ये समय भी नहीं ले जाता है। इसका कॉन्सेप्ट अगर आपका क्लियर है तो आप ढाई नंबर आप सेकंडों में करके निकल जाएंगे। तो देखिए कोई भी नंबर अगर होता है तो नंबर को अगर हम क्लासीफाई करें तो वो दो फॉर्म में हो सकता है। एक तो आपका क्या होगा, रियल नंबर और दूसरा क्या होगा आपका imaginary number. Imaginary number complex के चैप्टर में आपने पढ़ा होगा क्लास इलेवेंथ में, हालांकि आपके सिलेबस में नहीं है क्योंकि खंड शिक्षा अधिकारी में आपके केवल 10 स्तर तक प्रश्न पूछे जाएंगे, एलिमेंट्री मैथ्स पूछी जाएगी। <clears throat> तो रियल नंबर, रियल नंबर का क्लासिफिकेशन हम फर्दर करें तो रियल नंबर को अगर हम तोड़ें तो इसे दो में लिख सकते हैं। एक तो आपका क्या होगा, इंटीजर होगा, और दूसरा आपका क्या होगा, डेसिमल, या उसे क्या बोल सकते हैं, फ्रैक्शन भी बोल सकते हैं। ठीक है, अगर हम फर्दर इंटीजर को तोड़ें तो इंटीजर को तोड़ेंगे तो एक माइनस का इंटीजर मिलेगा या जीरो मिलेगा या पॉजिटिव का इंटीजर मिलेगा। इंटीजर समझिएगा, अगर मैं ये नंबर लाइन ड्रॉ करूं, यहाँ पे अगर मैं जीरो करूं तो इधर जितनी भी संख्याएं होंगी प्लस के अनंत तक ये सारे पॉजिटिव इंटीजर होंगे, और इधर जितनी भी संख्याएं होंगी माइनस इन्फिनिटी तक वो हमारा क्या होगा, निगेटिव का इंटीजर होगा, और जीरो बीच में। तो इसीलिए और कुछ नहीं, ये नंबर लाइन ये जीरो है और इधर की सारी संख्याएं पॉजिटिव होती हैं और इधर की सारी संख्याएं क्या होती हैं, निगेटिव होती हैं। पॉजिटिव इंटीजर को फर्दर क्लासीफाई करें तो यहाँ पे हमें मिलता है नेचुरल नंबर। पॉजिटिव इंटीजर को ही हम नेचुरल नंबर बोल सकते हैं या प्राकृतिक संख्या बोल सकते हैं या काउंटिंग नंबर भी कई बार बोला जाता है। तो अगर हम इससे फर्दर क्लासीफाई करें तो कोई भी नेचुरल नंबर या तो एक होगा या तो वो प्राइम होगा और या फिर वो क्या होगा, कॉम्पोजिट होगा, या तो भाज्य होगा या तो ये भाज्य है और या तो अभाज्य होगा या फिर एक होगा। अभी नेचुरल नंबर के फर्दर क्लासिफिकेशन बताऊंगा कि ये आखिर एक अलग क्यों रखा गया है, क्वेश्चन आएगा तो मैं बता दूंगा। उससे पहले हम यहाँ पे देख लेते हैं, इसे अगर हम फर्दर तोड़ें डेसिमल को तो डेसिमल जो हमारा है वो दो पार्ट में टूटेगा। एक हमारा टूटेगा सॉरी टर्मिनेटिंग में और एक हमारा टूटेगा नॉन टर्मिनेटिंग में। तो टर्मिनेटिंग और नॉन टर्मिनेटिंग क्या होता है? टर्मिनेट मतलब होता है कि रुकना, मतलब कि कोई भी चीज़ अगर रुक जाए तो उसे टर्मिनेटिंग कहते हैं और कोई भी चीज़ अगर रुके ना तो उसे नॉन टर्मिनेटिंग बोलते हैं। जैसे अभी आप अगर एक बटे दो करें तो वो आएगा जीरो पॉइंट फाइव, एक बटे चार करें तो जीरो पॉइंट टू फाइव, लेकिन अगर एक बटे तीन करें तो ये zero point three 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 और ये बढ़ता चला जाएगा। कहने का मतलब कि ये तो रुक गया है और ये रुक नहीं रहा है। तो ऐसे भी डेसिमल होते हैं जो रुक जाते हैं और ऐसे भी डेसिमल होते हैं जो रुकते नहीं हैं। तो जो रुक जाते हैं उन्हें टर्मिनेटिंग, जो नहीं रुकते उन्हें नॉन टर्मिनेटिंग। नॉन टर्मिनेटिंग को फर्दर अगर क्लासीफाई करें तो एक होता है रिपीटिंग या रिकरिंग बोलें, रिकरिंग या रिपीटिंग, यहाँ पे मैं रिकरिंग लिख रहा हूँ, मतलब जिनकी पुनरावृत्ति हो, है ना। और दूसरी क्या, नॉन रिकरिंग या नॉन रिपीटिंग, जिसकी पुनरावृत्ति ना हो। रिकरिंग मतलब क्या, जैसे अगर हम 0.3333 को देखें, ये बढ़ता चला जा रहा है तो तीन बार बार रिपीट हो रहा है, या 0.25 25 25, इसमें 25 बार बार रिपीट हो रहा है। लेकिन अगर हम पाई लें या अगर हम ऐसी संख्या लें कि फोर फाइव सिक्स से बढ़ता चला जाए, रिपीट नहीं हो रहा है। या अगर हम ई लें या अगर हम कोई ऐसी वैल्यू लें जैसे रूट टू है, रूट थ्री है, ये सारी वैल्यूज जो होती हैं ये नॉन टर्मिनेटिंग नॉन रिपीटिंग होती है। पाई को अगर एक्सपेंड करेंगे तो three point one four two six ऐसे करके बढ़ता चला जाएगा, ना रुकेगा ना टर्मिनेट होगा। ई को बढ़ाएंगे तो ये भी हमारा one point one four two point one something करके बढ़ता चला जाएगा। रूट टू में वन पॉइंट फोर वन थ्री ऐसे करके बढ़ता चला जाता है। रूट थ्री में one point seven three two five six ऐसे बढ़ता चला जाता है। तो ये जो हमारे हैं ये क्या होते हैं, ना तो रुकते हैं और ना ही रिपीट होते हैं, कोई खास पैटर्न नहीं होता है इनका। तो चलिए हम यहाँ पे कुछ चीज़ें देख लेते हैं। अभी ये एक क्लासिफिकेशन था नंबर का। नंबर का हमने रियल नंबर में किया, रियल नंबर इमेजिनरी नंबर, और फिर रियल से इंटीजर, इंटीजर को फर्दर तोड़े तो ये पॉजिटिव इंटीजर इधर किए। अगर हम जीरो और प्लस पॉजिटिव इंटीजर को जोड़ दें तो ये पूरा मिलके हमारा क्या होता है, होल नंबर होता है या संपूर्ण संख्या इसे बोलते हैं। तो अभी देखिए मैं यहाँ पे एक चीज़ बताना चाह रहा हूँ आपको कि ऐसे सारे डेसिमल जो नॉन टर्मिनेटिंग हो और नॉन रिकरिंग हो वो क्या कहलाते हैं, वो इरेशनल नंबर कहलाते हैं। वो सारी संख्याएं क्या कहलाती हैं, इरेशनल कहलाती हैं या अपरिमेय संख्या कहलाती हैं। हिंदी में इसे अपरिमेय संख्या कहलाती हैं। आप अपरिमेय संख्या या परिमेय संख्या की जो परिभाषा पढ़े होंगे वो ये बोले होंगे कि रेशनल नंबर वो नंबर होते हैं या परिमेय संख्या वो संख्याएं होती हैं जो p by Q के फॉर्म में लिखा जा सके और q not is equal to zero हो, और वो सारी संख्याएं जो रेशनल नहीं होती हैं उन्हें बोल देते हैं इरेशनल है। तो देखिए ये तो छोटे बच्चों की डेफिनेशन थी, छोटे क्लास में आपको बता दिया गया। कायदे से अपरिमेय संख्या की परिभाषा होती है ऐसे सारे डेसिमल या फ्रैक्शन, ऐसे सारे दशमलव जो ना तो रुकें और ना ही रिपीट हों, वो सारे अपरिमेय संख्या होती हैं। जैसे कि पाई, पाई का मान बाईस बटे सात बहुत लोग जानते हैं, तो ये बोलेंगे कि पी बाई क्यू के फॉर्म में है, जहाँ पे q not is equal to zero है, तब तो ये परिमेय होना चाहिए, लेकिन ऐसा नहीं है। पाई का मान बाईस बटे सात एग्जैक्ट नहीं होता है, उसे तो हम अपनी सुविधा के अनुसार मान लेते हैं। इसकी value three point one four six something करके बढ़ता चला जाता है, इसलिए ना ही रिपीट होता है, इस कारण ये अपरिमेय संख्या हुई। ठीक ऐसे ई के साथ केस है, ठीक ऐसे रूट टू के साथ है, रूट थ्री के साथ है, रूट फाइव के साथ है, रूट सेवन के साथ है। ध्यान दीजिएगा रूट फोर हमारा परिमेय है, क्यों? क्योंकि रूट फोर की वैल्यू टू हो जाएगा और टू को टू अपॉन वन लिखा लिखा जा सकता है, इसलिए पी बाई क्यू के फॉर्म में लिखा जा सकता है। अभी देखिए क्या अभी आपको मैं कोई ऐसी संख्या दे दूं zero point one two four six eight nine five three two five six, ऐसे बढ़ता चला जाए, कोई रिपीट ना हो, तो इसे आप पी बाई क्यू के फॉर्म में लिख लोगे? नहीं लिख पाओगे। क्यों? क्योंकि आप पॉइंट हटाओगे तो नीचे ये जीरो क्या बढ़ाते चले जाओगे, कुछ तो नीचे नहीं लिख सकते हो ना, क्या करोगे, है ना, बढ़ाते चले जाओगे ना, ये रुकेगा ना भी कुछ होगा। तो इसलिए इसे पी बाई क्यू के फॉर्म में नहीं लिख सकते, इसलिए बोल दिया गया कि ये इरेशनल नंबर होते हैं। कायदे से डेफिनेशन आपकी ये होती है। तो चलिए हम एक बार इस प्रश्न पे आते हैं। क्या कह रहा है, प्रत्येक अपरिमेय संख्या एक वास्तविक संख्या होती है। हाँ भाई, तो अपरिमेय संख्या ये वाली संख्याएं हैं सारी, ये सारी संख्याएं अपरिमेय संख्याएं हैं और ये वास्तविक से निकल के आई हैं, तो ये तो स्टेटमेंट हमारा सही हो जाएगा। दूसरा क्या कह रहा है, प्रत्येक वास्तविक संख्याएं एक परिमेय संख्या है, मतलब सारे वास्तविक संख्याएं एक परिमेय संख्या है। नहीं, एक बात समझिएगा कि ये तो हमारी अपरिमेय संख्या और इन्हें छोड़ के बाकी सारे रियल नंबर रेशनल नंबर होते हैं। तो ऐसा बोल सकते हैं कि सारी परिमेय संख्याएं वास्तविक संख्याएं हैं, लेकिन इसका उल्टा कि सारी वास्तविक संख्याएं परिमेय संख्याएं हैं वो गलत हो जाएगा, तो ये स्टेटमेंट गलत हो जाएगा। चलिए तीसरा क्या कह रहा है, प्रत्येक प्राकृतिक संख्या एक वास्तविक संख्या है, प्राकृतिक संख्या वास्तविक संख्या से निकल के आई है, तो ये सही हो जाएगा। प्रत्येक पूर्णांक एक वास्तविक संख्या होती है, पूर्णांक भी इंटीजर भी इसी से निकल के आया है, तो ये, ये भी सही हो जाएगा। यानी आपका एक तीन चार सही है, एक तीन चार कहाँ दिख रहा है, बी पे दिख रहा है, तो ये आपका उत्तर सही हो जाएगा। ये मैंने पूरा कॉन्सेप्ट NUMBER SYSTEM के चैप्टर में क्लासिफिकेशन में बहुत अच्छे से बताया है, आप वहाँ पर जाके और भी अच्छे से पढ़ सकते हैं या वीडियो पॉज करके पीछे भी जाके देख सकते हैं। मुझे जो भी ज़रूरी लग रहा है कि एग्जाम में आपका पूछा जा सकता है, मैं वो सब कुछ यहाँ पे डिस्कस करता चल रहा हूँ। यहाँ पे केवल ये तीस पैंतीस क्वेश्चन नहीं है, चालीस क्वेश्चन करीबन मैं कवर करवाऊंगा। तो ये मात्र चालीस क्वेश्चन नहीं है, ये आपके चालीस क्वेश्चन जो हैं चार सौ क्वेश्चन के बराबर हैं। इतने कॉन्सेप्ट तो मैं आपको यहाँ पे बता के ही फिर छोड़ूंगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन क्या कह रहा है देख लेते हैं। कह रहा है अधोलिखित भिन्नों में से तीन बटे आठ, तीन बटे पाँच, दो बटे तीन, एक बटे दो को आरोही क्रम में लिखो, बढ़ते हुए क्रम में लिखना है। तीन बटे आठ की वैल्यू कितनी होगी, जीरो पॉइंट थ्री के समथिंग होगी। उसके बाद तीन बटे पाँच की वैल्यू क्या होगी, ये होगी जीरो पॉइंट सिक्स। दो बटे तीन की वैल्यू क्या होगी, जीरो पॉइंट सिक्स सिक्स, और एक बटे दो की वैल्यू क्या होगी, जीरो पॉइंट फाइव। तो सबसे बड़ी सबसे छोटी क्या है, जीरो पॉइंट थ्री, यानी तीन बटे आठ को सबसे आगे आना चाहिए, फिर उसके बाद वन पॉइंट टू को आना चाहिए, वन अपॉइंट टू को आना चाहिए, फिर उसके बाद three by five, option A ही आपको दिख रहा है, तो यही आपका उत्तर सही हो जाएगा। बढ़ते हुए क्रम में लिखना था, उसकी वैल्यू निकाल के आसान सा क्वेश्चन था। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं। कह रहा है अधोलिखित में कौन विषम संख्या है। विषम संख्याएं क्या होती हैं, सम संख्या या विषम संख्या क्या होती हैं? ऐसी सारी संख्याएं जिनके इकाई के स्थान पे जीरो हो, दो हो, चार हो, छः हो, आठ हो, वो सारी संख्याएं क्या होती हैं, सम संख्याएं होती हैं। या ऐसी सारी संख्याएं जो दो से विभाजित हों वो क्या होती हैं, सम संख्या होती हैं। ध्यान दीजिएगा जीरो एक सम संख्या है, बच्चे यहाँ पे कंफ्यूज होते हैं, ठीक है, जीरो एक सम संख्या होती है। और ऐसी सारी संख्याएं जो सम संख्याएं नहीं होती हैं वो विषम संख्याएं होती हैं। तो यहाँ पे भाई ये भी सम है क्योंकि यूनिट पे जीरो है, ये भी सम है क्योंकि यूनिट पे छः है, ये भी सम है क्योंकि यूनिट पे छः है, यही नहीं होगा, तो ये हमारा अभीष्ट उत्तर हो जाएगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या कह रहा है कि यदि n को सात से विभाजित किया जाए तो शेषफल चार आता है, यदि n प्लस वन को सात से विभाजित किया जाए तो शेषफल क्या होगा। रिमाइंडर बेस्ड क्वेश्चन है, UPPCS प्री 2014 में पूछा गया था। बोला कोई संख्या n है उसे सात से विभाजित करने पे मान लीजिए कि शेषफल चार आता है, तो थ्री एन प्लस वन को अगर सेवन से विभाजित किया जाए तो रिमाइंडर क्या आएगा। तो देखिए यहाँ पे रिमाइंडर निकालने के लिए हम क्या करेंगे, तीन गुणे चार प्लस एक बटे सात यानी कि बारह प्लस एक तेरह बटे सात यानी कि सात एक कम सात छः तेरह, छः आपका सही उत्तर हो जाएगा। क्यों ऐसा किया, उससे करने से समझने एक कॉन्सेप्ट समझिए रिमाइंडर का। मान लीजिए कि कोई नंबर n है, उसे किसी संख्या a से भाग दिया जा रहा है और रिमाइंडर मान लीजिए r1 आ रहा है, तो अगर उसी संख्या के स्क्वायर को a से भाग दिया जाएगा तो जो रिमाइंडर आएगा वो r1 square by a आएगा। अगर हम उसके क्यूब को a से करेंगे तो वो आएगा r1 cube by a आएगा, जो नया रिमाइंडर आएगा। अगर हम कि उसी संख्या में मान लीजिए कि n इंटू पी कर दें और उसे a से डिवाइड करें तो जो रिमाइंडर आएगा वो r1 into p by a होगा। ऐसे ही n प्लस पी कर दें अपॉन a कर दें तो जो रिमाइंडर आएगा वो यहाँ पे रिमाइंडर r1 इसके केस में इसे ऐसे लिख सकते हैं n upon a plus p upon a, और यहाँ का रिमाइंडर r1 है, यहाँ का हम चेक कर लेंगे p जो भी वैल्यू दिया होगा। ठीक ऐसे माइनस के साथ भी होता है। तो ये हमारे कुछ रिमाइंडर के कॉन्सेप्ट हैं जिस पे क्वेश्चन ये पूछा था। चलिए आप इसे पीछे भी जाके दो तीन सेकंड में देख सकते हैं अगर ज़्यादा जल्दी में हो गया हो तो। को नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या कह रहा है कि निम्नलिखित संख्याओं में से परिमेय संख्या है, निम्नलिखित संख्या में से परिमेय संख्या है। परिमेय संख्या मैंने बताया कि ऐसे सारे संख्याएं जो पी बाई क्यू के फॉर्म में लिखे जा सकते हैं, Q not is equal to zero हो। या इसमें ऐसे चेक कर लें, इसमें कोई अपरिमेय संख्या है क्या? पाई आपका अपरिमेय संख्या है, root two minus one upon root two plus ये भी अपरिमेय संख्या है, two point three seven one three seven one ये देखिए टर्मिनेट कर गया है, रुक गया है, तो ये हमारा क्या हो जाएगा, परिमेय संख्या हो जाएगा, है ना, रेशनल नंबर आपका हो जाएगा। जबकि अगर इसे देखें तो one point zero one zero zero one zero zero one ना तो रिपीट कर रहा है और ना ही रुक रहा है, तो ये भी इरेशनल हो जाएगा। तो ये इरेशनल हो गया, ये इरेशनल हो गया, ये इरेशनल हो गया, तो बचा क्या, रेशनल ही हो जाएगा, परिमेय आपका का ऑप्शन हो जाएगा बी। नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं। सात क्रमागत प्राकृतिक संख्याओं का योग 1617 है, इनमें से कितनी संख्याएं अभाज्य हैं? अभाज्य संख्याओं का कुल वो पूछ रहा है। सात है तो हम मान लें x, x plus one, x plus two, x plus three, x plus four, x plus five और एक्स प्लस सिक्स तक जाएगा। सबको जोड़ें तो ये हो जाएगा सेवन एक्स प्लस दो एक तीन, तीन छः चार दस पाँच पंद्रह छः इक्कीस बराबर हो जाएगा सोलह सौ सत्रह। सेवन एक्स बराबर हो जाएगा सोलह सौ सत्रह माइनस इक्कीस अगर हम करें तो हमारा जो सेवन एक्स आएगा सेवन एक्स की वैल्यू आ जाएगी वन फाइव नाइन सिक्स, है ना। एक्स की वैल्यू आ जाएगी one five nine six upon seven, और अगर इसे हम कट करेंगे तो आ जाएगा टू टू एट, यानी x की वैल्यू टू टू एट है। तो इसमें पूछ रहा है कि इनमें से कितनी संख्याएं अभाज्य हैं, तो x की वैल्यू टू टू एट, फिर नेक्स्ट वैल्यू हो जाएगी टू टू नाइन, फिर हो जाएगा टू दो सौ तीस, दो सौ इकतीस, दो सौ बत्तीस, दो सौ तैंतीस और एक दो सौ चौंतीस, इतनी संख्याएं होंगी। इनमें देख लेते हैं कौन कौन सी अभाज्य है। ये तो अभाज्य नहीं है क्योंकि सम संख्या है, ये भी अभाज्य नहीं है, ये भी अभाज्य नहीं है, ये भी अभाज्य नहीं है। तीन संख्याएं मिली, इनमें से कोई ऐसा देख ले तीन से विभाजित तो नहीं है, तीन तो पाँच एक चाहिए, तीन से विभाजित है तो ये भी नहीं होगी, यानी ये संख्याएं और ये संख्याएं हमारी अभाज्य संख्याएं मिल जाएंगी, दो हमारा सही उत्तर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं। कह रहा है कि एक काल्पनिक भाषा में अंकों को zero one two three four five six ऐसे बोल रहा है कि जीरो को ए लिखा जाए, वन को बी लिखा जाए, टू को सी लिखा जाए, थ्री को डी लिखा जाए, फोर को ई लिखा जाए, फाइव को एफ लिखा जाए, ऐसे ऐसे करके लिखा जा रहा है। तो बोल रहा है कि D C into F minus B F minus D into D, इसका मान क्या होगा। तो देखिए ये तो आसान सा है, डी सी की वैल्यू क्या होगी, डी की वैल्यू भाई तीन है तो सी की वैल्यू दो हो जाएगी, तो ये हो जाएगा बत्तीस गुणे एफ की वैल्यू क्या है पाँच, तो यहाँ पे हो जाएगा चार माइनस बी एफ यानी एक गुणे पाँच, एफ की वैल्यू पाँच है, यहाँ पे चार नहीं पाँच होगा, बत्तीस गुणे पाँच माइनस पंद्रह माइनस तीन, क्योंकि डी की वैल्यू तीन है, गुणे तीन। हम इसे सॉल्व करते हैं, बॉडमास लगाते हैं, पहले ब्रैकेट को करेंगे तो बत्तीस गुणे पाँच यानी कि एक सौ साठ माइनस बारह गुणे तीन छत्तीस, तो एक सौ साठ में से अगर छत्तीस माइनस जाएगा तो एक सौ चौबीस हमारा बचेगा। एक सौ चौबीस को हम क्या ले सकते हैं, एक मतलब कि बी, ये सी और ये ई, डी नहीं होगा ई होगा, है ना। तो ये क्या हो जाएगा, बी सी ई आपका अभीष्ट उत्तर हो जाएगा, बी सी ऑप्शन हो जाएगा, बी सी यानी कि बी। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या कह रहा है, कह रहा है कि इसे इरेज कर लेते हैं। गुणनफल एक दो तीन चार पाँच गुणे पचास के अभाज्य गुणनखंड करने पर दो कितनी बार आएगा। दो कितनी बार आएगा उसका मतलब है वो पूछना चाह रहा है कि दो की कितनी पावर होंगी। तो अगर ऐसे प्रश्न आपके एग्जाम में आते हैं तो आप एक बात समझिए कि कोई चीज़ एन फैक्टोरियल होता है उसे लिखते हैं n into n minus one into n minus two, तब तक लिखते हैं जब तक ये वन ना आ जाए। जैसे कि अगर चार फैक्टोरियल लिखना है तो वो चार गुणे तीन गुणे दो गुणे एक, पाँच फैक्टोरियल लिखना है तो पाँच गुणे चार गुणे तीन गुणे दो गुणे एक, ऐसे ही ऐसे ये लिख क्या लिखा है पचास गुणे उल्टा है या एक दो गुणे तीन गुणे चार गुणे पचास, ये और कुछ नहीं है पचास फैक्टोरियल लिखा है। और अगर इसमें दो की मैक्सिमम पावर करनी है तो हम दो से डिवाइड कर देंगे। डिवाइड कैसे करेंगे, खास रूल है समझिएगा। यहाँ पे पचास बटे दो करेंगे तो पच्चीस आएगा। अभी ये पच्चीस को उतार लीजिए यहाँ पे, फिर पच्चीस बटे दो कर दीजिए, आएगा क्या बारह दशमलव पाँच। इस बारह दशमलव पाँच में केवल बारह ले लीजिए इंटीग्रल, फिर बारह बटे दो कर दीजिए तो छः, और छः बटे दो कर दीजिए तो तीन, और तीन बटे दो कर दीजिए तो एक। और जैसे ही यहाँ पे ये वाली वैल्यू जिससे डिवाइड करने से छोटी आ जाएगी, हम रुक जाएंगे।
तो जैसे ही रुकेंगे हम सारी वैल्यू को जोड़ लेंगे, मतलब किसे जोड़ेंगे, 25 प्लस बारह प्लस छः प्लस तीन प्लस एक, इतने हमारे दो के पावर मैक्सिमम जाएगी, यानी 25 12 कितना हो जाएगा सैंतीस, सैंतीस और छः हो जाएगा तैंतालीस, तैंतालीस चार सैंतालीस, आपका सैंतालीस सही उत्तर हो जाएगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं। कह रहा है कि 17 की पावर 17 के इकाई के स्थान पे क्या आएगा। यूनिट डिजिट का क्वेश्चन है, अक्सर क्वेश्चन पूछ लेता है और फिर से भी पूछ सकता है। यूनिट डिजिट का मैंने पूरा क्लास बहुत अच्छे से बताया है, जिन्हें देखना है जाके देख लें, करीबन आधे घंटे की क्लास है, बहुत अच्छे से मैंने सब कुछ एक्सप्लेन किया है। यहाँ पे मैं इस क्वेश्चन को करा देता हूँ कि 17 की पावर 17 है, जब भी इकाई के यहाँ पे 2 की पावर या 3 की पावर या 4 की पावर या 5 की पावर कुछ भी हो, उसे निकालने के लिए हम क्या करते हैं, p को 4 से डिवाइड करते हैं और जो रिमाइंडर आता है वो 2 3 4 और 5 के ऊपर रिमाइंडर लगा लेंगे। सॉरी 2 3 4 5 नहीं, 7 और 8 होगा यहाँ पे। 4 5 में तो 5 में वही आता है, 4 में या तो 4 मिलेगा तो 6 मिलेगा। 2 3 7 और 8, तो यहाँ पे भी 2 3 7 और 8 हो जाएगा। जो रिमाइंडर आएगा वही हमारा क्या हो जाएगा, उत्तर हो जाएगा। बस ध्यान दें, remainder not is equal to zero होना चाहिए। अगर रिमाइंडर 0 आता है तो फिर हम संख्या के दूसरी पावर पे जाएंगे, ए वन पावर पे चले जाएंगे, या उसकी पावर 4 भी ले लेंगे तो भी हमारा हो जाएगा। 4 इसलिए क्योंकि ये साइक्लिक, इसकी 4 की साइकिल बनती है। आप लेक्चर देखेंगे सबको समझ में आएगा। इस क्वेश्चन को करते हैं, क्योंकि ये लास्ट में 7 है तो हम पावर को 4 से डिवाइड करेंगे, यानी कि ये 17 की पावर 17 और कुछ नहीं लिख के ये 7 की पावर 17 लिखा हुआ है, और 17 को अगर 4 से डिवाइड करेंगे तो रिमाइंडर आएगा 1, यानी कि 7 की पावर 1 करेंगे तो हमारा उत्तर आएगा 7, तो 7 आपका उत्तर हो जाएगा यूनिट डिजिट में। नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं, बोल रहा है अंक 3 को 3 प्रकार से निम्नलिखित तरीके से लिखा जा सकता है। बोला 3 को इस फॉर्म में 3 लिख सकते हैं या 2 प्लस 1 लिख सकते हैं या 1 प्लस 1 प्लस 1 लिख सकते हैं। तो 5 को कैसे लिखेंगे, देखते हैं। 5 को 5 लिख सकते हैं या 4 प्लस 1 लिख सकते हैं या 3 प्लस 1 प्लस 1 लिख सकते हैं या 2 प्लस 1 प्लस 1 प्लस 1 लिख सकते हैं या 1 प्लस 1 प्लस 1 प्लस 1 लिख सकते हैं या 3 प्लस 2 लिख सकते हैं या 2 प्लस 2 प्लस 1 लिख सकते हैं। तो 1 हो गया, 2 हो गया, 3 हो गया, 4 हो गया, 5 हो गया, 6 हो गया, 7 तरीके से तो हमने यहाँ पे देख लिया, कोई बस तो नहीं रहा है, वरना एक 8 भी दिया है, गलत हो सकता है ऐसे में। हालांकि बस तो कुछ नहीं रहा है, 3, हाँ कुछ नहीं बच रहा है, तो बस इससे ज़्यादा पॉसिबल नहीं हो सकता है, क्योंकि 3 के साथ भी 1 1 का हो गया और 2 के साथ भी एक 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 हो गया, सब कुछ हो गया है, तो मैक्सिमम इसके कितने हो जाएंगे, सात ही पॉसिबल हो जाएंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या कह रहा है, शून्य है एक संपूर्ण संख्या, एक विषम, विषमपूर्ण तो नहीं होगा, मैंने बताया ना सम ना विषम, ये भी नहीं, ये भी नहीं। जीरो जब भी आता है, जीरो केवल और केवल सम संख्या है, ये बात में ध्यान रखिएगा, बहुत बच्चे कंफ्यूज होते हैं। और यहाँ पे फिर बोला संपूर्ण संख्या, होल नंबर की बात कर रहे हैं, हाँ तो ये होल नंबर हो जाएगा, सही उत्तर ये हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं, क्या कह रहा है, एक पूर्ण वर्ग के रूप में सबसे नज़दीकी में आने वाला वर्ष है, सबसे नज़दीक में आने वाला वर्ष जो पूर्ण वर्ग हो, तो यहाँ पे 225 ही ऐसा है जो 45 का स्क्वायर है, यही आपका सही उत्तर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन कह रहा है कि 950 तथा 1050 के बीच कितनी संख्याएं हैं जो 7, 8 और 14 से विभाजित भाग देने पर शेषफल 6 देती हैं। तो देखिए कोई भी संख्या का 7, 8 और 14 से भाग दे के शेषफल जीरो है, मतलब उससे विभाजित होगी, तो विभाजित होगी उससे निकालने के लिए उस संख्या को हम इसका एलसीएम लेते हैं। इसका एलसीएम लेंगे तो हमारा आएगा 14 चौके छप्पन, छप्पन आएगा हमारा एलसीएम। अभी देखिए छप्पन नौ सौ पचास और एक हज़ार पचास के बीच में है, छप्पन का कौन सा मल्टीपल, एक मिनट, हम्म तो क्या कह रहे हैं कि एलसीएम लेंगे सात आठ चौदह का एलसीएम आएगा छप्पन। अभी देखिए 950 के सबसे करीब जो है और छप्पन से डिवाइड हो वो कौन सा हो जाएगा, 952 ही संख्या होगी, और 1050 के जो करीब होगा वो कौन सी संख्या हो जाएगी, वो संख्या हो जाएगी 1008। ठीक है, तो 952 और 108 के बीच में हमें नंबर निकालना है और वो बोल रहा है कि 6 से डिविजिबल, सॉरी जब हम 6 से भाग दें, सात आठ या चौदह से भाग दें तो शेषफल 6 होना चाहिए। तो अगर नौ सौ बावन तो छप्पन से पूरा पूरा डिविजिबल है, छः शेष बचने के लिए हम इसमें छः जोड़ दें और इसमें भी छः जोड़ दें तो नौ सौ बावन छः कितना हो जाएगा, नौ सौ साठ हो जाएगा आपका, नौ सौ बावन छः नौ सौ अट्ठावन हो जाएगा आपका उत्तर एक, और यहाँ पे आठ जोड़ेंगे तो एक हज़ार चौदह, दूसरा उत्तर आपका एक हज़ार चौदह हो जाएगा। तो दो ऐसी वैल्यू हमें मिल जाएंगी इसमें, क्योंकि एक तीन चार ऑप्शन दिया है तो यहाँ पे क्या हो जाएगा, कोई भी नहीं है। नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं कि छः की पावर अट्ठारह, सात की पावर ग्यारह, नौ की पावर तेरह के अविभाज्य गुणनखंडों की संख्या है। जब भी टोटल प्राइम फैक्टर्स की बात करें तो हम उसके पावर, प्राइम नंबर्स के पावर को निकाल के जोड़ लेते हैं। जिससे कोई भी संख्या ए की पावर पी इंटू बी की पावर क्यू इंटू सी की पावर are दिया है, जहाँ पे ए बी और सी प्राइम नंबर हैं, अभाज्य संख्या हैं, तो इसमें क्या होता है, टोटल प्राइम फैक्टर की जो संख्या होती है वो p plus Q plus R होती है। तो इसमें भी वही करेंगे, छः को हम लिख सकते हैं दो गुणे तीन की पावर अट्ठारह, ठीक है, इसे सात को लिख सकते हैं ग्यारह क्योंकि प्राइम नंबर है, और नौ को लिख सकते हैं तीन गुणे तीन की पावर तेरह। ऐसा करने पे ये दो की पावर अट्ठारह गुणे तीन की पावर अट्ठारह गुणे सात की पावर ग्यारह गुणे तीन की पावर तेरह गुणे तीन की पावर तेरह, यानी सब जोड़ेंगे तो अट्ठारह प्लस अट्ठारह प्लस ग्यारह प्लस तेरह प्लस तेरह, यानी तेरह दूना छब्बीस प्लस ग्यारह प्लस अट्ठारह दूना छत्तीस, छत्तीस और छब्बीस हो जाएगा बासठ प्लस ग्यारह, यानी कि आपका हो जाएगा तिहत्तर सही उत्तर।
चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं। क्वेश्चन नंबर इक्यावन क्या कह रहा है, किसी संख्या को आठ से भाग देने पर शेष दो बचता है, उसी संख्या के घन को भाग देने पर। अभी अभी मैंने आपको कॉन्सेप्ट बताया कि अगर एन वन अपॉन ए है, उससे एन वन कोई संख्या ए से भाग देते हैं तो रिमाइंडर आर वन आएगा। एन वन अपॉन ए है, अगर रिमाइंडर आर वन आएगा तो N one cube upon A देंगे तो remainder R one cube upon A आएगा, यानी टू का क्यूब अपॉन एट आएगा, यानी कि आठ बटे आठ रिमाइंडर जीरो आएगा। तो इनमें से क्या हो जाएगा, कोई नहीं। नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं। क्वेश्चन नंबर 52 क्या कह रहा है, किसी संख्या को 17 से भाग देने पर 5 शेष बचता है, उसी संख्या को तीन सौ सत्तावन से भाग देने पे क्या बचेगा। देखिए ये क्वेश्चन थोड़ा सा मुझे थोड़ा अजीब लग रहा है क्योंकि ये डिफिनेट दे दिया है, है ना। 17 से भाग देने पर 5 बचता है, मतलब जो नंबर होगा वो 17 के प्लस 5 के फॉर्म में होगा। तो के की वैल्यू हम एक से लेके कुछ भी रख दें, इसलिए हमें कुछ भी मिलता चला जाएगा। तो तीन सौ सत्तावन से इसे भाग दें तो ये भी तीन सौ सत्तावन से भाग देंगे, ऐसे कुछ भी रखेंगे अनंत संख्याएं ले सकते हैं, तो अनंत वैल्यू पॉसिबल हो सकती हैं। तो ये क्वेश्चन कुछ गलत लग रहा है। ऐसे क्वेश्चन जो बनते हैं वो ऐसा बनाया जाता है कि सपोज करिए कि यहाँ पे हम बोलें कि किसी संख्या को किसी संख्या को अगर हम 34 से भाग दें तो शेष 5 बचता है, उसी संख्या को 17 से भाग दें तो शेष क्या बचेगा। तो क्योंकि n बराबर हो जाएगा चौंतीस के प्लस फाइव, तो n को 17 से भाग देंगे तो ये भी 17 से, ये भी 17 से, अब ये तो रिमाइंडर जीरो ही देगा, बस हम पाँच बटे सात यानी पाँच उत्तर हो जाता है। तो ऐसे प्रश्न बनते हैं। यहाँ पे ये प्रश्न थोड़ा कुछ गलत था। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या कह रहा है, प्रतीक एन फैक्टोरियल को फैक्टोरियल एन, ये सिंबल को बोलता है कि ये फैक्टोरियल है। इसका अर्थ है संख्या एक से एन तक के धनात्मक पूर्णांक को गुणा उदाहरण। अभी मैंने बताया कि एन फैक्टोरियल क्या होता है, मैंने बताया ना चार फैक्टोरियल मतलब चार गुणे तीन गुणे दो गुणे एक, उसी को बोल रहा है कि अगर तीन फैक्टोरियल तो इसका मतलब ये हुआ तीन गुणे दो गुणे एक, ये कहना चाह रहा है। बोल रहा है कि ऐसे एक ऐसा योग बनाइए जो ये one factorial plus two factorial plus three factorial plus four factorial ऐसे ऐसे करके क्या तक लिखा है, अनंत तक लिखा है, इनफाइनाइट तक जा रहा है। और फिर बोल रहे हैं इसे आठ से भाग दें तो शेष क्या बचेगा। तो देखिए ऐसे करने के लिए हम इसे लिख सकते हैं एक फैक्टोरियल बटे आठ प्लस दो फैक्टोरियल बटे आठ प्लस तीन फैक्टोरियल बटे आठ प्लस चार फैक्टोरियल बटे आठ प्लस पाँच फैक्टोरियल बटे आठ, और ऐसे ऐसे ही करके लिख सकते हैं। एक फैक्टोरियल, एक फैक्टोरियल की वैल्यू एक होगी तो एक बटे आठ रिमाइंडर एक आएगा, दो फैक्टोरियल मतलब दो, दो बटे आठ रिमाइंडर दो आएगा, तीन फैक्टोरियल बटे आठ मतलब तीन दूनी छः बटे आठ रिमाइंडर छः आएगा, और चार फैक्टोरियल मतलब हो जाएगा चौबीस, चौबीस बटे आठ रिमाइंडर जीरो, तो यहाँ भी रिमाइंडर जीरो, आगे अब रिमाइंडर सब जीरो मिलेंगे, यानी कि इसी को जोड़ के बटे आठ कर ले हमारा उत्तर आ जाएगा। तो छः दो आठ एक नौ बटे आठ रिमाइंडर आ जाएगा आपका एक, ये हो जाएगा सही उत्तर। देखिए मैंने पूरा ये रिमाइंडर कॉन्सेप्ट पूरा बताया हुआ है, एक बार आप इसे बहुत अच्छे से समझना चाहें तो जाके वीडियो क्लास वहाँ पे देख सकते हैं, लेक्चर देख सकते हैं प्लेलिस्ट में, सब कुछ समझ में आ जाएगा। यहाँ पे हम क्वेश्चन जल्दी जल्दी कर लेते हैं। क्वेश्चन नंबर फिफ्टी फोर कह रहा है चौवन है, एक से सौ के बीच में दोनों को शामिल करते हुए ऐसे पूर्णांकों की संख्या जो तीन या पाँच से पूर्णतः विभाजित होते हों। तो एक से सौ के बीच में बोल रहा है तीन से भी हो तीन से हो या पाँच से हो। तो ऐसा करने के लिए हम तीन से डिवाइड होने वाली सारी संख्या पता कर लेंगे, फिर पाँच से डिवाइड होने वाली सारी संख्या पता कर लेंगे और दोनों से जो डिवाइड होंगे उसे माइनस कर लेंगे। तीन से डिवाइड होने वाली संख्याएं कितनी हो जाएंगी भाई, सौ बटे तीन यानी कि निन्यानवे हो जाएंगी। पाँच से विभाजित होने वाले सौ बटे पाँच यानी कि बीस हो जाएंगी। तो तैंतीस प्लस अगर हम बीस जोड़ लें तो यह हो जाएगा तिरपन। लेकिन कुछ ऐसी भी संख्याएं होंगी जो दोनों से, क्योंकि जब हम तैंतीस लिए तो दोनों को ले लिए, तो तीन और पाँच यानी कि पंद्रह से विभाजित होने वाली सौ बटे पंद्रह यानी कि ये कितना हो जाएगा, पंद्रह छक्के नब्बे छः। तो अगर हम छः माइनस कर देंगे यानी कि सैंतालीस हमारा सही उत्तर आ जाएगा। क्वेश्चन नंबर 55 क्या कह रहा है देख लेते हैं। कह रहा है कि एक गुणक ऐसे बनाइए जो एक गुणे दो गुणे तीन गुणे चार गुणे ऐसे पचास तक गया है, इकाई के स्थान पर शून्यों की संख्या होगी। नंबर ऑफ ट्रेलिंग जीरो का क्वेश्चन है। नंबर ऑफ ट्रेलिंग जीरो निकालने के लिए कभी भी एन फैक्टोरियल में टोटल नंबर ऑफ जीरो निकालना है अंत में, तो आप उसे क्या करिए पाँच से भाग दीजिए। और किस में, जैसे अभी बताया दो से भाग दिए थे ना, दो की मैक्सिमम पावर निकालने के लिए। तो यहाँ पे ये क्या है, पचास फैक्टोरियल, पचास फैक्टोरियल बटे पाँच करेंगे तो दस, फिर से दस उतारिए, दस बटे पाँच करेंगे तो दो, और जैसे ही दो छोटा हो गया अब दो बटे पाँच हम नहीं कर सकते, तो बस इसे जोड़ लेंगे, दस दो बारह हमारा सही उत्तर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या कह रहा है, नेक्स्ट क्वेश्चन कह रहा है कि एक के बाद एक आने वाली पांच संख्याओं के योग 665 से अधिक है लेकिन 675 से कम है। इन पांच संख्याओं के सेट में सम संख्या का योग है। सारे सम संख्या का योग कह रहे हैं। एक के बाद एक आने वाली पांच संख्याएं हम ले लेते हैं x, x plus one, x plus two, x plus three और x प्लस फोर, सबको जोड़ देंगे तो फाइव एक्स प्लस तीन दो पाँच एक छः चार दस। ये किसके किसके बीच में लाई कर रहा है, छः सौ पैंसठ से और छः सौ पचहत्तर के बीच में। दस हर तरफ माइनस कर दें तो ये हो जाएगा छः सौ पचपन से फाइव एक्स किसमें लाई कर रहा है, छः सौ पैंसठ तक। पाँच से डिवाइड कर दें तो कितना आ जाएगा, पाँच एक कम पाँच पंद्रह, पाँच तिहाई पंद्रह, एक सौ इकतीस से एक्स, पाँच एक कम पाँच, पाँच तिहाई पंद्रह, फिर पाँच तिहाई पंद्रह, यानी कि x की वैल्यू जो हो जाएगी वो 132 हो जाएगी। पूछ रहे हैं इन पांच संख्याओं के सेट में सम संख्या का योग क्या है, तो सम क्या क्या होगा, x होगा 132, 132 प्लस दो, 132 प्लस चार, यानी 132 को जोड़ लीजिए, 132 प्लस दो को जोड़ लीजिए, प्लस 132 प्लस चार को जोड़ लीजिए, तो चार दो छः दो आठ, दो दो चार, चार दो छः, छः चार दस, दो बारह, लास्ट में दो किसी में है, चार सौ दो ही आपका सही उत्तर हो जाएगा। जोड़ेंगे तो चार सौ दो ही आएगा। चलिए नेक्स्ट करते हैं क्वेश्चन नंबर 58। किसी दो अंकीय संख्या का वर्गमूल उसके दोनों अंकों के जोड़ के बराबर है। एक कक्षा के कुल विद्यार्थियों की संख्या ऐसी ही दो अंकीय संख्या है। कक्षा में प्रेमा का स्थान ऐसा है कि उसके नीचे के विद्यार्थियों की संख्या उसके ऊपर के विद्यार्थियों की संख्या का चार गुना है। कक्षा में प्रेमा का स्थान क्या है? देखिए आप वीडियो को पॉज करके क्वेश्चन पढ़ भी सकते हैं कि क्वेश्चन एग्जैक्टली क्या कह रहा है। मैं आपको बता दूं कि बोल रहा है कि दो अंक कोई संख्या है और ये एक ऐसी संख्या है कि अगर मैं इसका स्क्वायर रूट लूँ तो ये ए प्लस बी के बराबर होगा।
ऐसी एकमात्र केवल संख्या इक्यासी है जिसका स्क्वायर रूट लोगे तो नौ आएगा और आठ प्लस एक करोगे तो भी नौ आएगा। तो वही बोल रहा है कि क्लास में इतनी ही संख्या है, यानी कि इक्यासी लड़के हैं, और इसमें प्रेमा का स्थान पूछ रहा है। कंडीशन ये दे रहा है कि प्रेमा अगर मान लीजिए यहाँ पे खड़ी है तो इसके अगर नीचे जितने इसके ऊपर हैं एक्स है ना, उसने ही उसके नीचे फोर एक्स हैं, तो x plus four x plus Prema एक मिला के इक्यासी हैं, तो फाइव एक्स बराबर अस्सी हैं, यानी एक्स की वो वैल्यू हो जाएगी सोलह, तो सोलह उसके ऊपर हैं तो वो किस स्थान पे है, सत्रहवें स्थान पे है, यानी कि ऑप्शन आपका सी सही हो जाएगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या कह रहा है कि यदि किसी संख्या में उसी संख्या को तेरह बार योग करने पे एक सौ बारह आता है तो वह संख्या क्या है। एक्स में एक्स को तेरह बार और जोड़िए, ऐसे तेरह बार जोड़िए तो टोटल चौदह बार जोड़िए, मतलब चौदह गुणे एक्स बराबर एक सौ बारह, तो एक्स की वैल्यू क्या आ जाएगी आठ, ये आपका सही उत्तर हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर साठ क्या कह रहा है देख ले। बोल रहा है कि n n plus one two n plus one एक संख्या है जहां एन धन पूर्णांक है, तो निम्न में क्या निश्चित रूप से गलत है। N n plus one two n plus हमेशा सम संख्या है, ये तो सही ही होगा भाई, कोई भी वैल्यू रखेंगे सम ही आएगी। N n plus one two n plus one हमेशा तीन से विभाज्य होगा, छः से विभाज्य होता है तो तीन से विभाज्य होगा। N n plus one two n plus one प्रथम एन पूर्णांकों के वर्गों के योग से हमेशा विभाज्य है, विभाज्य नहीं, एन पूर्णांक से नहीं होगा। अगर ये एन प्राकृतिक संख्या होता तब ये सही होता, पूर्णांक मतलब इंटीजर की बात कर दिया तो वो गलत हो जाएगा, जीरो भी हम ले लेंगे गड़बड़ हो जाएगा, तो ये गलत हो जाएगा, यानी यही उत्तर सही नहीं होगा। क्वेश्चन नंबर सिक्सटी वन क्या है, फिफ्टी टू का तीन बटे चार, बावन का तीन बटे चार लीजिए क्या हो जाएगा, तेरह चौके बावन, तेरह तिया उनतालीस, और निन्यानवे का दो बटे तीन यानी कि छाछठ, इसका अंतर पूछ रहा है तो इसका अंतर कितना हो जाएगा, छः में से नौ गई, सोलह में से नौ गई सात, यानी कि केवल सत्ताईस आपका दिख रहा है, यही सही उत्तर हो जाएगा। तो ये मैंने आपको इस पाठ्यक्रम से करीबन चालीस से पैंतालीस क्वेश्चन करा दिए हैं NUMBER SYSTEM से, संख्या पद्धति से, जो कि खासकर CSAT के क्वेश्चन थे। CSAT इन द सेंस कि आपके यूपीपीएससी आयोग के या यूपीएससी के आयोग के, या कुछ क्वेश्चन एमपीपीएससी का भी ले लिया, बीपीएससी का भी ले लिया, और ऐसे डिफरेंट चैप्टर मैथ के हम कवर करते जाएंगे ताकि आपका जो रिवीजन है बहुत अच्छा चलता जाएगा। और मैथ ही नहीं, हम ऐसे ही आपका साइंस का भी लेके आएंगे, आपका ऐसे ही रमन सर करवा रहे हैं टारगेट, आ, उसमें फास्ट ट्रैक जीएस में करवा रहे हैं, अभी आपका पॉलिटी की क्लास चल रही है, उसमें सब कुछ बहुत अच्छे से कवर होगा, बताते चले जाएंगे। तो आपका एग्ज़ाम में लास्ट टाइम में जितना अच्छे से आप पढ़ सकते हैं उतने अच्छे से पढ़िए। हमारा जो ध्येय होना चाहिए वो नब्बे प्लस क्वेश्चन सही करने का है, और Pariksha Plus टीम से अगर आप जुड़े रहेंगे तो ये आपका कंफर्म इतना क्वेश्चन Pariksha Plus टीम की जिम्मेदारी बनेगी कि आपका सही करवाया जाए। चलिए, तो इसके साथ मैं विदा लेता हूँ। अभी नेक्स्ट चैप्टर के साथ हम फिर मिलेंगे। धन्यवाद।